Hello hello hello, one two four one two four, hello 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 hello, ला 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 ला।
Hello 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 one two four.
बहुत बढ़िया। हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बढ़िया, मैं भी यहां पर एकदम मजे में, और आप सब लोगों की पढ़ाई चल रही होगी बहुत ही अच्छे से। अभी तक बूस्टर बैच के अंदर हम लोग दो सेशन ले चुके हैं, जिसमें हमने पहले सेशन में पहले दो चैप्टर, अगले सेशन में अगले दो चैप्टर किए हैं। आज हम MANAGEMENT OF WORKING CAPITAL करने वाले हैं। पहले तो सबसे पहले आप लोग ये बताइए कि कितने बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने पहले चार चैप्टर राइटिंग में कर लिए हैं, बताइए। EBITPS, leverage, management of receivables and cash management, कितने बच्चे ऐसे हैं जो इन्हें राइटिंग में कर चुके हैं? जल्दी जल्दी जवाब दीजिए, कितने बच्चे कर चुके हैं इसको? हम्म, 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 हम्म। हनी कर चुके हैं, रिवदुल कर चुके हैं, पवन, युगम, समिता, कशिश, गौरव, टीटीवी, निखिल, साहिल, विष्णु और नमन, विक्कू, माही, महक, सिद्धार्थ, नंदा, अरुण, मनीषा, करिश्मा, साक्षी, रचित, दृष्टि, महक, गौरव, महेंद्र, दीपिका, अर्चित, समन और महेंद्र, विशाल, निखिल, बहुत सारे बच्चे कर चुके हैं। मतलब जितनों के नाम ले लिए मैंने ले लिए, बाकी बहुत सारे बच्चे कर चुके हैं। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया चल रहा है, बहुत ही बढ़िया। आप लोग साथ के साथ करते चल रहे हैं और ये टाइम भी ऐसा है कि हम इस समय कोई लीनियंसी वैसे भी नहीं कर सकते, तो बहुत ही बढ़िया चल रहा है आप लोगों का। और इसी तरीके से डेली बेसिस पर आप लोग अगर करते रहेंगे तो पूरा काम खत्म हो जाएगा। एक बच्चा इको के लिए पूछ रहा है, बेटा इको का जो मे अटेम्प्ट के लिए बूस्टर था सेम वही अप्लाई करना है। आज रात को मैं इसी प्लेलिस्ट में उसे ऐड भी कर दूंगा और उसके नोट्स भी आपको हमारे पास अवेलेबल टेलीग्राम पर हैं, मैं फिर से उसको अपलोड कर दूंगा एक और बार। तो यहाँ पर हमारे पास बूस्टर बैच के अंदर आखिर होता क्या है, जरा एक शॉर्ट में बच्चों को आइडिया दे दूं। देखिए बूस्टर बैच बेसिकली एक रिवीजन बैच है, ये इंडिया का बेस्ट रिवीजन होता है। इसमें हंड्रेड परसेंट कंसेप्ट के साथ में बहुत ही सेलेक्टेड क्वेश्चन जो एग्जाम ओरिएंटेड होते हैं वो उठा लिए जाते हैं। तो हमने उनको नाम दिया है BBQ booster batch question. ये booster batch question study material, RTP, MTP, practice manual और पास्ट ईयर क्वेश्चंस में से जो स्मार्ट क्वेश्चन है जिसमें सारी एडजस्टमेंट कवर हो जाती हैं और एग्जाम ओरिएंटेड हैं, उन्हें हम उठा लेते हैं। तो बच्चे को जो एक दिक्कत होती है लास्ट में क्या रिवीजन करें, वो क्वेश्चन ढूंढता रह जाता है। वो सारे क्वेश्चन यहाँ पर कंपाइल्ड हैं और ये सिर्फ एक क्वेश्चंस की लिस्ट नहीं है, बल्कि वो सारे क्वेश्चन क्लास में करवाए भी जाते हैं और क्लास के बाद बच्चे उसको राइटिंग में करते हैं, जिससे वो उनका पूरा काम पक्का हो जाता है। तो ये वन जीरो टू क्वेश्चन इसमें आपके पास रहते हैं। हमारा बैच टोटल सेवन लेक्चर्स का है ये, जिसमें आज थर्ड लेक्चर है और फर्स्ट सेकंड, अ, अक्टूबर को दो लेक्चर हो चुके हैं, आज थर्ड को है, कोई छुट्टी नहीं है बीच में, सेवेंथ अक्टूबर तक पूरा खत्म हो जाएगा।
इको का जो बूस्टर है वो मई वाला ही अप्लाई होगा क्योंकि कोई चेंज नहीं है, उसे मैं आज इसकी प्लेलिस्ट में ऐड भी कर दूंगा। कंसेप्ट हम लोग हंड्रेड परसेंट लेकर चलेंगे, स्पीड मीडियम रहेगी, टाइमिंग फाइव टू सेवन है, कई बार सेवन से थोड़ा आगे जा सकता है अगर कोई क्लास लंबी खिंच जाती है तो, जैसे कैपिटल बजटिंग में हो सकता है लंबी खिंच जाए, तो फाइव टू सेवन वैसे नॉर्मली टाइम रहेगा हमारे पास। ये नोट्स कहाँ से मिलेंगे हमें, तो नोट्स के लिए आपको सिंपली टेलीग्राम चैनल पर CA NAMIT ARORA लिखना है, आपको हमारा चैनल मिल जाएगा। वहां पर जाइएगा, वहां पर पिन मैसेज में आप जाएंगे तो दो पिन मैसेज हैं, एक FM BOOSTER NOTES, एक कॉस्टिंग बूस्टर नोट्स। तो आप क्लिक करेंगे तो FM BOOSTER और कॉस्टिंग बूस्टर आपके पास आ जाएगा। बस इसे आप डाउनलोड कर लीजिए और प्रिंट आउट इसका निकलवा लीजिए। प्रिंट आउट निकलवाना बेहतर रहेगा आ, क्योंकि सॉफ्ट कॉपी नोट्स में पढ़ने में उतना मजा नहीं आता। तो हमारे पास यहाँ तक आ, चार चैप्टर अभी तक खत्म हो चुके हैं, बहुत अच्छे से हम लोग चल रहे हैं, पूरा मजा आ रहा है। आज हम जो करने वाले हैं WORKING CAPITAL chapter, ये एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है। आ, हर अटेम्प्ट में इससे आए ऐसा जरूरी नहीं है, लेकिन इसकी प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा रहती है, हर चार में से तीन अटेम्प्ट में आता है, तो यानी 75% प्रोबेबिलिटी इसकी एग्जाम में आने की रहती है। जैसे कैपिटल बजटिंग की 100% प्रोबेबिलिटी होती है। तो MANAGEMENT OF WORKING CAPITAL बहुत ही आसान और बढ़िया चैप्टर है। इसमें सिंपल सी दो टेक्निक हैं, उनके ऊपर क्वेश्चन बनाने होते हैं। उसको अगर हम आराम से समझ लें कि क्या कह रहा है तो बड़े आराम से इसके क्वेश्चन बन जाते हैं। अलग अलग टाइप के जितने भी क्वेश्चन हैं आज वो हम सारे के सारे MANAGEMENT OF WORKING CAPITAL के करने वाले हैं विद हंड्रेड परसेंट कंसेप्ट। आप लोग की अगर कोई भी पॉइंट, कोई भी बात है तो आप अभी बोल सकते हैं। उसके बाद में हमारा लाइव जो चैट ऑप्शन है वो हम डिसेबल कर देते हैं, जिससे बच्चों को डिस्टर्बेंस ना हो। फिर वो सेशन खत्म होने के बाद ही ऑन होता है। बाकी जो हमारा चैनल है वो नॉन मोनिटाइज है और ये वीडियो हमेशा यूट्यूब पर अवेलेबल रहेंगी। तो हमारे चैनल पे कोई भी वीडियो अगर आप देखते हैं तो उसमें कोई एडवर्टीजमेंट नहीं आएगा, क्योंकि एकेडमिक चैनल है तो एकेडमिक चैनल पे बच्चा पढ़ाई करने आता है तो डिस्टर्ब होता है एड की वजह से। हाँ जी, काजल कह रही हैं गुड इवनिंग सर। रश्मि कह रही हैं सर इको याद नहीं हो रहा, प्लीज हेल्प। बेटा याद तो आपको करना पड़ेगा थ्योरी में, और कोई इसका सॉल्यूशन नहीं है, बार बार उसको रीड करिए याद होगा। सर बूस्टर के अलावा लास्ट थ्री, हाँ एक बच्चे पूछते हैं क्या सर सिर्फ बूस्टर के ही क्वेश्चन करने हैं, तो मेरा कहना है कि जैसे वन जीरो टू क्वेश्चन हमने सेलेक्ट करके निकाल दिए हैं, इसके अलावा आपको जिस भी ऑथर की बुक से आप पढ़ रहे हैं या स्टडी मैट में या कहीं पर भी आपको ऐसा कोई क्वेश्चन दिखता है कि नहीं यार ये भी कर लेना चाहिए, तो ऐसे एक सौ दो क्वेश्चन हमने दिए, बीस पच्चीस क्वेश्चन आप अपने भी सेलेक्ट करके रखें, उन्हें भी आप राइटिंग में करके रख लेंगे बूस्टर के साथ में, तो आपके पास ये हो जाएगा कि हाँ ये तो सर ने करवाई दी, इसके अलावा वो पोर्शन भी आपका कवर हो जाएगा। वैसे हम ये एक्सपेक्ट करके चलते हैं कि बूस्टर के कंसेप्ट के बाहर से तो कंसेप्ट नहीं आ सकता, रीजन कंसेप्ट हंड्रेड परसेंट हो रहा है तो कंसेप्ट बाहर से नहीं आएगा, लेकिन कोई एडजस्टमेंट, कोई क्वेश्चन अगर बाहर से आता है तो उसके लिए आपको लगता है कोई भी एक आध क्वेश्चन ऐसा है तो वो आप साथ में करके चलें। बाकी आप ये मानकर चलें कि अस्सी टू नाइंटी परसेंट प्रोबेबिलिटी रहती है कि पूरा पेपर यहीं से आ जाता है। कंसेप्ट तो यहीं से आना है क्योंकि हंड्रेड परसेंट कंसेप्ट है, क्वेश्चन भी यही रिपीट हो जाते हैं। जी मजा आ रहा है sir, thank you so much, आपकी वजह से COST FM दोनों हो जाएगा मेरा अच्छे से। सर बूस्टर के साथ साथ फास्ट ट्रैक बुक का पीवाई क्यू कर रहा हूँ, इनफ होगा। बहुत बढ़िया कर रहे हो प्रशांत, बिल्कुल सही चल रहे हो। एफएम इको का बूस्टर इनफ है एग्जामेशन के लिए यदि अच्छे से किया है तो। सर इको के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भेज दीजिए बेटा, मैंने आपको बता दिया कि पिछले अटेम्प्ट का बूस्टर आप फॉलो करिए उसके लिए। और सर आपसे पढ़ रहे हैं फिर कौन से करें, मेरे से पढ़ रहे हैं, मेरे को बात समझ में नहीं आई इसकी। और सर लास्ट छः सात अटेम्प्ट की आरटीपी एमटीपी एग्जाम पेपर कर लें, बहुत है, बिल्कुल ठीक है, ये साथ के साथ आप कर लीजिए। सर फास्ट ट्रैक वाली बुक सफिशिएंट है, बिल्कुल मोर देन सफिशिएंट है फास्ट ट्रैक वाली book. Sir last time receivable आया था तो इस बार डब्ल्यू सी एम से आ सकता है, प्रियांशु पूछ रहे हैं, ऐसा कोई हिसाब किताब नहीं होता। अगर आप ऐसा सोचते हो कि आईसीएआई इस तरह से सोचता है कि पिछले अटेम्प्ट में हमने मैनेजमेंट ऑफ रिसीवेबल से पढ़ा, पूछा था तो अब WORKING CAPITAL से पूछें, ऐसा कोई हिसाब किताब नहीं है, ये मिथ है, ये गलत है, ऐसी कोई कैलकुलेशन करके एग्जाम में ना जाएं। सर प्रीवियस बूस्टर से अलग है क्या? बिल्कुल अलग है। आ, मैंने आपके नवंबर 22 वाला बूस्टर देखा था नवंबर 23 एग्जाम के लिए पिछले महीने, तो क्या वो वाला बूस्टर बैच मुझे करना है? ये वाला आपने अगर पिछला किया हुआ है तो पिछले बूस्टर और इस वाले बूस्टर के जो नोट्स में डिफरेंस है वो डिफरेंस वाले क्वेश्चन कर लीजिएगा बस। आ, सर लास्ट टाइम मैंने दिस दिस ये हो गया 40 पेज 40 मार्क्स, यस बिल्कुल। और आपका दिस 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 और कोई मेरे को लगता नहीं। आ, ठीक है, मुझे लगता है बातें हमारी हो चुकी हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए और हम लोग लाइव चैट को डिसेबल कर रहे हैं और WORKING CAPITAL चैप्टर की शुरुआत कर रहे हैं। जिन भी बच्चों को आज तक इस चैप्टर में दिक्कत रही है उन बच्चों की आज इस चैप्टर की दिक्कत खत्म होने वाली है जी। तो मैं चैट कर रहा हूं डिसेबल। हम्म, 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 हम्म। हाँ जी, देखिएगा MANAGEMENT OF WORKING CAPITAL। सबसे पहले WORKING CAPITAL का मतलब क्या होता है? WORKING CAPITAL शब्द करंट एसेट्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन समय रहते रहते WORKING CAPITAL को दो नाम दिए जाने लगे, एक ग्रॉस WORKING CAPITAL और एक net WORKING CAPITAL। Gross WORKING CAPITAL का मतलब होता है करंट एसेट्स और नेट WORKING CAPITAL का मतलब होता है नेट हमारा पैसा कितना लगा, उसमें करंट लायबिलिटीज माइनस हो जाती हैं। मार्केट ट्रेंड के चलते चलते आज की डेट में मार्केट में अगर कोई भी बोलता है सिर्फ WORKING CAPITAL, तो क्वेश्चन आता है कि WORKING CAPITAL को हम करंट एसेट्स माने या current assets minus current liability. तो आउट ऑफ ट्रेंड ये पैटर्न सेट हो गया है कि WORKING CAPITAL अब सीए माइनस सीएल कहलाने लगी है, यानी अगर सिर्फ WORKING CAPITAL शब्द बोला जाए तो हम नेट WORKING CAPITAL पकड़ के चलेंगे, जबकि शुरुआत में जब ये नाम आया था तब ये करंट एसेट्स के लिए इस्तेमाल होता था। तो WORKING CAPITAL का मतलब हम लोग लेके चलेंगे current assets minus current liabilities.
हमारी कंपनी के अंदर दो तरीके की WORKING CAPITAL होती है, एक परमानेंट और एक टेम्पररी। परमानेंट WORKING CAPITAL का मतलब है जिसे हम रिड्यूस नहीं कर सकते, जो एसेंशियल WORKING CAPITAL है, जो मिनिमम हमें पूरे साल चाहिए ही चाहिए। जैसे मान लीजिए दस लाख रुपए हमें पूरे साल में चाहिए WORKING CAPITAL में। दस लाख कैसे चाहिए होते हैं? बेसिकली कुछ पैसा रॉ मटेरियल स्टॉक में लगा होता है, कुछ डब्ल्यू I P stock में, कुछ फिनिश गुड्स स्टॉक में, कुछ डेटर्स में, कुछ प्रीपेड में, कुछ आपका सेटल्ड हो जाता है आउटस्टैंडिंग से, कुछ आपका प्रोविजन बनाने पड़ते हैं आपको, कुछ क्रेडिटर्स हो जाते हैं। तो इस तरीके से जो आपकी WORKING CAPITAL होती है, मान लीजिए दस लाख है और आप इसे रिड्यूस नहीं कर सकते। जैसे रॉ मटेरियल का स्टॉक मिनिमम हमें इतना चाहिए ही चाहिए, हम इसे रिड्यूस नहीं कर सकते। फिनिश गुड्स का इतना स्टॉक हमें रखना ही होगा, हम इसे रिड्यूस नहीं कर सकते। हमें कैश बैलेंस इतना मेंटेन करना ही होगा, हम इसे रिड्यूस नहीं कर सकते। तो अगर ऐसी सिचुएशन है कि सारी चीजें आपने मिनिमम लेवल पे ले ली हैं तो उसे बोलते हैं परमानेंट WORKING CAPITAL। तो मान लीजिए दस लाख रुपए आपकी परमानेंट WORKING CAPITAL है, इसे आप कम नहीं कर सकते। अब जब सीजन आता है तो सीजन में जितनी भी WORKING CAPITAL होती है वो इंक्रीज हो जाती है। मान लीजिए सीजन में फिफ्टी परसेंट इंक्रीज होकर पंद्रह लाख रुपए हो गई, तो इसमें दस लाख रुपए परमानेंट कहलाएगी और फाइव लाख आपकी टेम्पररी WORKING CAPITAL कहलाएगी। ये जो टेम्पररी WORKING CAPITAL होती है, जब सीजन चला जाएगा ये गायब हो जाएगी। लाइक अगर आप किसी स्वीट की दुकान पे जाते हैं तो दिवाली पर आप देखेंगे कि बहुत ज्यादा स्वीट्स का स्टॉक भरा होता है, तो WORKING CAPITAL बढ़ गई। जब दिवाली खत्म हो जाएगी तो आप देखेंगे वापस स्वीट की दुकान नॉर्मल स्टॉक पे आ गई है, तो वो टेम्पररी WORKING CAPITAL कुछ टाइम के लिए आती है और फिर विड्रॉ हो जाती है। हमारे को इस चैप्टर में करना क्या होगा, इस चैप्टर में आपको करना है WORKING CAPITAL का एस्टिमेशन। बेसिकली इस चैप्टर की बुनियाद क्या है वो समझते हैं हम। इस चैप्टर की बुनियाद ये है कि हमारे पास कुछ हैं सोर्सेज ऑफ फंड्स। ये बिजनेस, जो भी आप बिजनेस कर रहे हैं, और बिजनेस का पैसा लगता है एप्लीकेशन ऑफ फंड्स में। एप्लीकेशन यानी पैसा आखिर आपने लगाया कहां। तो एप्लीकेशन ऑफ फंड का पैसा दो पार्ट में तोड़ा गया है। एक लॉन्ग टर्म लगने वाला पैसा जिसको fixed assets and long term investments में माना गया कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट और फिक्स्ड एसेट्स में जो पैसा लगेगा ये हमारा लॉन्ग टर्म का पैसा लगेगा, ये फ्लक्चुएट नहीं होगा। जैसे फिक्स्ड एसेट्स खरीद ली, अब वो फ्लक्चुएट नहीं होगी। आपने किसी, अ, कंपनी में पैसा इन्वेस्ट कर दिया लार्ज अमाउंट, अब वो फ्लक्चुएट नहीं होगा। इसके बाद में आता है जो पैसा टाइम टू टाइम रोटेट होता रहता है, उसको नाम दिया WORKING CAPITAL। तो हमें एक कंपनी रन करने के लिए, हमें एक कंपनी रन करने के लिए फिक्स्ड एसेट्स भी चाहिए और हमें कंपनी रन करने के लिए WORKING CAPITAL तो चाहिए ही चाहिए। बिना WORKING CAPITAL के कोई भी कंपनी नहीं चल सकती, क्योंकि स्टॉक भी WORKING CAPITAL में ही कवर होता है। अब हमारे पास मान लीजिए एप्लीकेशन ऑफ फंड में फिक्स्ड एसेट्स वगैरह में हमें अस्सी करोड़ रुपए चाहिए, अब हमारे पास क्वेश्चन ये आता है कि ये सोर्सेज ऑफ फंड से हम कितना पैसा मंगवाएं, क्योंकि इनसे जो पैसा मंगवाया जाता है वो पैसा लॉन्ग टर्म के लिए हमारे पास आता है, जैसे इक्विटी से, प्रीफरेंस से और डेट से। अब मान लीजिए डेट से आपने एक बार पैसा मंगवा लिया तो डिवेंचर तो पांच साल दस साल की रिडेम्पशन वैल्यू के साथ, रिडेम्पशन टेन्योर के साथ इशू होते हैं। आपने किसी बैंक से लोन ले लिया तो पांच साल दस साल का लोन लोगे तो अस्सी करोड़ आपको चाहिए, ठीक है जी, ये तो फाइनल हो गया, अस्सी करोड़ मंगवाना है। साथ में हमें देखना होता है कि आखिर WORKING CAPITAL में हमें कितना पैसा चाहिए होगा, तो हमें उसका एस्टिमेशन करना पड़ता है आने वाले समय के लिए। सर एस्टिमेशन क्यों कर रहे हैं? एस्टिमेशन इसलिए कर रहे हैं बेटा, जब हमें जरूरत पड़ेगी, जिस समय जरूरत पड़ेगी उससे पहले तैयारी रहनी चाहिए। MANAGEMENT का एक ही काम होता है, MANAGEMENT स्किल्स बोले जाते हैं आने वाले समय की तैयारी। जैसे आप लोग रिवीजन कर रहे हैं, ये एग्जाम की तैयारी चल रही है, एग्जाम वाले दिन थोड़ी आप रिवीजन करने बैठ जाओगे, रिवीजन तो उससे पहले ही करना पड़ेगा ना। ऐसे ही WORKING CAPITAL में कितना पैसा हमें चाहिए इसका एस्टिमेशन हम पहले से करके रखते हैं। तो हम क्या करेंगे, हम ये देखेंगे ईयर के बिगनिंग में कि पूरे साल कितनी हमारी यूनिट्स बिकेंगी, कितने डेटर्स रहेंगे, कितने क्रेडिटर्स रहेंगे, और इसका एस्टिमेशन कर लेंगे। मान लीजिए आ गया फाइव करोड़। तो अब हम ईयर के बिगिनिंग में ही कितने पैसे का अरेंजमेंट करके चलें, हमें पचासी करोड़ का अरेंजमेंट पहले से ही करके चलना है। इक्विटी प्रीफरेंस डेट से जैसे भी आप लोग किससे पैसा मंगवाना है वो कैपिटल स्ट्रक्चर का पार्ट है। ईबीआईटी ईपीएस में हमने यही किया था कि किस स्ट्रक्चर से पैसा मंगवाएं। तो यहां पर हमारा फोकस रहेगा एप्लीकेशन ऑफ फंड पर। हमें एप्लीकेशन ऑफ फंड की अमाउंट जाननी है और उसके लिए यहां पर हमें ये WORKING CAPITAL का एस्टिमेशन करना है। तो ये इस तरीके से पूरा चैप्टर डिजाइंड है। तो WORKING CAPITAL MANAGEMENT में CA इंटरमीडिएट लेवल पर रखा गया है एस्टिमेशन ऑफ WORKING CAPITAL। क्या आप एस्टिमेट करके बताइए कि आखिर आपको पूरे साल कितनी WORKING CAPITAL की नीड होगी, उतना पैसा हम सोर्सेज ऑफ फंड से पहले ही मंगवा कर रखेंगे। तो सिर्फ एस्टिमेशन करना ही CA INTER के अंदर कवर किया गया है। ये है इस चैप्टर का पूरा बेस कि आखिर ये चैप्टर है क्या। अब जरा देखिए, अब एस्टिमेशन कैसे किया जाए। हमारे पास एस्टिमेशन करने के दो तरीके के न्यूमेरिकल डिजाइन हैं। एक है ऑपरेटिंग साइकिल या working cycle, WORKING CAPITAL cycle method, और दूसरा है कंपोनेंट वाइज एस्टिमेशन या फिर क्वांटिटेटिव एस्टिमेशन मेथड। तो जो ऑपरेटिंग साइकिल मेथड है हम पहले उसे देखेंगे, उसके न्यूमेरिकल करेंगे, फिर हम कंपोनेंट वाइज एस्टिमेशन देखेंगे, और बस यही दो इसके अंदर मेथड हमारे पास रहेंगे। उसके अंदर छोटी-छोटी चीजें आती रहेंगी, वो डिस्कस होती रहेंगी। तो ऑपरेटिंग साइकिल क्या कहती है कि एक सिस्टम समझिए कि हमारे बिजनेस में कितने दिन में हमारा पैसा हमारे पास लौट कर आता है। तो जैसे आपके पास रॉ मटेरियल स्टोर्स हैं, सबसे पहले रॉ मटेरियल से बात शुरू होगी। तो हम रॉ मटेरियल स्टोर्स में चेक करेंगे कि आखिर रॉ मटेरियल स्टोर्स में ऑन एन एवरेज कितने दिन के लिए हमारे स्टोर में सामान रखा रहता है। तो कई लोग होते हैं स्टोर में एक महीने का सामान रखते हैं, कई लोग होते हैं स्टोर में दो महीने का सामान रख सकते हैं, कई लोग हो सकते हैं कि जो तीन महीने का सामान स्टोर में होल्ड करते हो। तो हम निकालेंगे रॉ मटेरियल स्टोरेज पीरियड, इसे हम बोलेंगे आर। तो जैसे हमने मान लिया कि रॉ मटेरियल स्टोरेज पीरियड तीस दिन है, ठीक है।
अब ये रॉ मटेरियल धीरे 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 जाता है फैक्ट्री में, जैसे जैसे जरूरत पड़ती है फैक्ट्री के अंदर काम चलता रहता है। तो फैक्ट्री के अंदर मल्टीपल मशीन्स होती हैं, जैसे मान लीजिए दस स्टेशन है, दस स्टेशन का मतलब है दस अलग अलग ऑपरेशंस बिजनेस के अंदर फैक्ट्री के अंदर हो रहे हैं। उन ऑपरेशन से गुजरकर रॉ मटेरियल फिनिश गुड्स में कन्वर्ट हो जाएगा। तो जब आपके पास फैक्ट्री के अंदर सामान जाता है तो हमें चेक करना पड़ता है W I P conversion period. W I P conversion का पीरियड का मतलब है कि अगर एक यूनिट अभी आपके पास, अगर एक यूनिट अभी आपके पास फैक्ट्री में आई है तो वो कितने दिन में कन्वर्ट होकर फिनिश गुड्स बन जाएगी। तो कुछ चीजों का कन्वर्जन पीरियड एक दिन हो सकता है कि आज ही रॉ मटेरियल आया और आज ही फिनिश गुड्स बन गया। लेकिन कुछ चीजें हो सकती हैं जिनका कन्वर्जन पीरियड दो दिन तीन दिन हो, कुछ चीजों का कन्वर्जन पीरियड चार दिन पांच दिन एक महीना हो सकता है, कुछ चीजों का कन्वर्जन पीरियड पांच पांच साल तक हो सकता है। ऐसी कौन सी चीज है सर? जो शैंपेन बनती है, शैंपेन फाइव इयर्स ओल्ड होती है तो उसको पांच साल तक स्टोर करना पड़ता है। इवन आपने देखा भी होगा लीकर के केस में सुना होगा कि दस साल पुरानी लीकर है, सौ साल पुरानी लीकर है, और एक एक करोड़ दो दो करोड़ की बोतलें बिकती हैं कि दो सौ साल पुरानी बोतल है तो दो करोड़ तीन करोड़ का उसका प्राइस होता है। जितनी ओल्ड होती है उतनी महंगी होती चली जाती है। तो मुझे बताइए एक शैंपेन बनने में कन्वर्जन पीरियड कितना लगा? तो एक शैंपेन बनने में कन्वर्जन पीरियड फाइव ईयर्स का भी हो सकता है। तो W I P conversion period यहां पर आपके पास रहेगा। हमें देखना होगा अपने बिजनेस के अकॉर्डिंगली वो कितना टाइम लग जाता है। तो हमने यहाँ पे मान लिया ऑन एन एवरेज बीस दिन लग जाते हैं। इसे हम डब्ल्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। अब डब्ल्यू आई रॉ मटेरियल पहले गया फैक्ट्री में, फैक्ट्री में जाते ही उसका नाम हो गया डब्ल्यू आई पी। अब डब्ल्यू आई पी कंप्लीट होकर बन गया फिनिश गुड्स। अब क्या होता है, जैसे आपका फिनिश गुड्स तैयार हुआ तो क्या फिनिश गुड्स तैयार होते ही चुटकी बजाते ही बिक जाता है? ऐसा नहीं होता। फिनिश गुड्स जाता है वेयर हाउस में, आपके शोरूम्स में डिस्प्ले में रखा जाता है, कस्टमर आते हैं, देखते हैं, खरीदते हैं। जैसे मान लीजिए आप एक शोरूम में जाएं तो वहां पर आपने देखा गाड़ियां खड़ी हुई हैं, तो पहले से खड़ी हुई है ना गाड़ियां, आप बोले ठीक है मैं सोचता हूं बताता हूं, दो दिन बाद गए तो आप देखते हो वो गाड़ियां फिर से खड़ी हुई हैं, it means अभी तक वो बिकी नहीं। अच्छा, कुछ चीजें होती हैं जिसमें फिनिश गुड्स का कन्वर्जन पीरियड, फिनिश गुड्स का होल्डिंग पीरियड जीरो हो सकता है। जैसे एक्टिवा मान लीजिए शॉर्ट चल रही है, जब भी डिमांड और सप्लाई का रूल में सप्लाई कम होगी और डिमांड ज्यादा होगी तो फिनिश गुड्स होल्डिंग पीरियड बहुत कम हो जाएगा। अब मान लीजिए एक्टिवा की डिमांड है एक लाख हमें रोज चाहिए और सप्लाई आ रही है अस्सी हजार, तो लोग क्या करते हैं प्री बुकिंग करवा के रखते हैं। अब जिस दिन एक्टिवा शोरूम में आएगी उसी दिन वो फोन कर देंगे सर आपकी एक्टिवा आ गई है, आप उसी दिन उठा के ले जाओगे। तो फिनिश गुड्स का होल्डिंग पीरियड कितना हुआ, एक दिन भी नहीं हुआ पूरा। तो ये डिमांड सप्लाई पे डिपेंड करता है कि आपका फिनिश गुड्स का होल्डिंग पीरियड कितना होगा। अगर आपके गुड्स की सप्लाई बहुत ज्यादा है और डिमांड कम है तो होल्डिंग पीरियड ज्यादा होगा, अगर डिमांड ज्यादा है सप्लाई कम है तो होल्डिंग पीरियड कम होगा। तो इस तरह से हर बिजनेस के अंदर फिनिश गुड्स का होल्डिंग पीरियड रहता है। होल्डिंग पीरियड का मतलब है शोरूम में कितने दिन तक यूनिट खड़ी रहेगी ऑन एन एवरेज। तो फिनिश गुड्स का होल्डिंग पीरियड निकालेंगे, इसे हम लोग बोलते हैं एफ। तो हमने यहां पर यह मान लिया तीस दिन है, हमने यहां पर फिगर्स एज्यूम्ड करके रखी हुई है, अभी इनको निकालना भी सीखेंगे।
इसके बाद में अब आपने फिनिश गुड्स भेज दिया, तो अगर हम बात करें बी टू सी की, बी टू सी का मतलब होता है बिजनेस टू कस्टमर। तो बिजनेस टू कस्टमर जो चीज बिकती है वो कैश में बिकती है, उसमें उधारबाजी नहीं होती। लेकिन यहां पर हम बात कर रहे हैं एक ऐसे ऑर्गेनाइजेशन की जिसकी अपनी फैक्ट्री है। तो फैक्ट्री का मालिक जो भी ओनर है या कंपनी का मालिक जो इस कंपनी को चला रहा है, वो सामान सीधे कस्टमर्स को नहीं भेजता, वो अपने डिस्ट्रीब्यूटर्स को भेजता है जो हर सिटी में बैठे होते हैं। आपने सुना भी होगा कि भाई मेरे दोस्त के फादर के पास इस चीज की एजेंसी है, कुरकुरे की एजेंसी है, लेज की एजेंसी है, ब्रेड की एजेंसी है। तो ये एजेंसीज क्या होती हैं? ये एजेंसीज होती हैं डिस्ट्रीब्यूटर्स। तो क्या हमने फैक्ट्री ने अगर सामान भेजा तो डिस्ट्रीब्यूटर कैश में खरीदता होगा? पूरे इंडिया में सारा डिस्ट्रीब्यूटर उधार पे सामान खरीदता है, तो उनको क्रेडिट देना पड़ता है। डिस्ट्रीब्यूटर कहता है मैं तो जी आपकी कंपनी का रिप्रेजेंटेटिव हूं, मैं तो एजेंट हूं, मुझे तीस दिन का उधार दो। वो आगे बाजार में होलसेलर्स के पास भेजता है, वो भी उधार देता है आगे होलसेलर्स को, फिर होलसेलर्स कस्टमर को देते हैं, होलसेलर्स पंद्रह बीस दिन बाद पैसा देते हैं डिस्ट्रीब्यूटर को, डिस्ट्रीब्यूटर पंद्रह बीस दिन बाद पैसा देता है फैक्ट्री के मालिक को। तो हम यहां पर डिस्ट्रीब्यूटर आगे क्या कर रहा है उस पर नहीं जाएंगे, लेकिन हमें डिस्ट्रीब्यूटर से कितने दिन में पैसा मिलेगा ये हमें देखना होगा। तो हमने फिनिश्ड गुड्स भेजा डिस्ट्रीब्यूटर के पास, उसको हमने चालीस दिन का उधार दे रखा है, इसे हम कहते हैं डेट कलेक्शन पीरियड। डिस्ट्रीब्यूटर ही यहां पर हमारे डेटर्स हैं, इसको डी से रिप्रेजेंट करते हैं। अब जरा देखिए, तीस दिन रॉ मटेरियल होल्डिंग पीरियड है, बीस दिन डब्ल्यूआईपी का कन्वर्जन पीरियड है, तीस दिन फिनिश गुड्स है और चालीस दिन डेटर के पास लग गए। तो अगर हम इसको जोड़ें तो फिफ्टी, एटी, वन ट्वेंटी डेज हो गए। ओके, तो R plus W plus F plus D, इसके बाद में डेटर हमें जब एक सौ बीस दिन हो जाएंगे तो हमें कैश दे देगा। तो बताइए आपके पास पहले दिन रॉ मटेरियल में कोई सामान पहुंचा तीस दिन तक रहेगा, फिर कन्वर्जन में बीस दिन, फिर वेयर हाउस में तीस दिन, फिर डेटर उसका पैसा चालीस दिन में देगा। तो आपकी जेब से जो आज पैसा निकलेगा वो एक सौ बीस दिन के बाद आपकी जेब में आएगा। इसमें आपको सपोर्ट कर सकते हैं क्रेडिटर। क्रेडिटर कैसे सपोर्ट कर सकते हैं? मैंने क्या कहा, जो पैसा आपकी जेब से आज निकलेगा वो एक सौ बीस दिन बाद आपकी जेब में आएगा। अब मैं इस बात को कहता हूं क्रेडिटर क्या करेगा? क्रेडिटर आपसे कहता है कि आपकी जेब में पैसा एक सौ बीस दिन बाद आएगा, लेकिन आप पैसे को आज मत निकालो, मैं आपको तीस दिन का उधार दे देता हूं, आप अपनी जेब से पैसा निकालना तीस दिन के बाद। तो हमारी जेब से पैसा जाएगा तीस दिन के बाद और हमारे पास पैसा आएगा एक सौ बीस दिन के बाद, तो हमें तीस दिन का सपोर्ट मिल गया। इसका मतलब हमारा पैसा कितने दिन ब्लॉक हुआ? नाइंटी डेज। नाइंटी डेज के लिए आपका पैसा ब्लॉक हो गया। कैसे, फिर से बोलता हूं, मेरी जेब में पैसा आएगा एक सौ बीस दिन के बाद और मेरी जेब से पैसा जाएगा तीस दिन के बाद, तो नाइंटी डेज मेरा यहां पर ऑपरेटिंग साइकिल कहलाएगी। इसे हम कहते हैं WORKING CAPITAL CYCLE या फिर operating cycle. Creditor payment period को हम सी से दिखाते हैं। तो सबसे पहले हम निकालेंगे कि आखिर हमारी जो साइकिल है ऑपरेटिंग साइकिल वो कितने दिन की है। तो ऑपरेटिंग साइकिल आपकी आ गई R plus W plus F plus D minus C, short form ही लिखनी है वहां पर R W F D minus C, ये स्टडी मैट की फॉर्म है।
आर का मतलब raw material storage period, W I P conversion period W, finish goods storage period finish goods, debt collection period debtor D और क्रेडिटर पेमेंट पीरियड सी। तो हमने इसे जोड़ा, ये 90 डेज आ गया। ठीक है जी, अब हमारे पास आ गई कि हमारी साइकिल 90 दिन में घूमती है। अब देखिए हम क्या करेंगे, अब हम देखेंगे हमारी पूरे साल की कॉस्ट कितनी है। तो जो हमारी एनुअल ऑपरेटिंग कॉस्ट है, मान लीजिए वो तीन लाख पैंसठ हजार है, पूरे साल में तीन लाख पैंसठ हजार रुपए खर्च होते हैं। ठीक है, अब हमें निकालनी है WORKING CAPITAL। तो हम क्या करेंगे, annual operating cost divided by 365, इससे आपका एक दिन का खर्चा आ जाएगा। Three lakh sixty five thousand मेरी जेब से पूरे साल में खर्च होते हैं, इसका मतलब एक दिन में मेरी जेब से एक हजार रुपए खर्च होते हैं। Okay, multiply by operating cycle period. तो आपकी ऑपरेटिंग साइकिल कितने दिन में घूमती है, 90 डेज में। इसका मतलब 90 दिन का खर्चा आपको अपनी जेब से करना होगा पहली बार। फर्स्ट टाइम जब खर्चा करोगे तो पहली बार जब रॉ मटेरियल स्टोर्स में जाएगा, डब्ल्यू आई पी में कन्वर्जन, फिनिश गुड्स में जाएगा, तो पहली बार का जो साइकिल घुमानी है वो आपको अपने पास से घुमानी पड़ेगी, उसमें 90 दिन लगेंगे। तो 90 दिन में आपके रोजाना एक हजार रुपए खर्च होंगे, तो नब्बे हजार रुपए आपके खर्च हो जाएँगे। तो ये आपकी WORKING CAPITAL है। उसके बाद क्या होगा, ये साइकिल चलती रहेगी। कैसे? आपने जो एक तारीख को पैसा निकाला था वो आपके पास घूम के आएगा 90 डेज पर, जो 2 तारीख को खर्च किया था वो 91 डेज पर, जो 3 तारीख को खर्च किया था वो 92 डेज पर। ऐसे 90 दिन का गैप हमेशा बना रहेगा। तो आपकी जेब से नब्बे हजार रुपए हमेशा एडवांस में खर्च हो जाएँगे। ऐसे समझिए कि हमारी जेब से नब्बे हजार रुपए एडवांस में खर्च होंगे और साइकिल खत्म होने पर वो नब्बे हजार रुपए हमें रिसीव होंगे। जब रिसीव होंगे उतने में हमारी नई साइकिल शुरू हो चुकी होगी। तो हमारे पास 90,000 WORKING CAPITAL बनेगी। तो ये है हमारे पास WORKING CAPITAL का पहला मेथड। तो हमारे पास हमें करना क्या है WORKING CAPITAL निकालने के लिए, operating cycle R plus W plus F plus D minus C निकालो। WORKING CAPITAL निकालने के लिए एनुअल कॉस्ट को 365 से डिवाइड करो और ऑपरेटिंग साइकिल से मल्टीप्लाई करो। अगर क्वेश्चन आपको उसके अलावा बता दे कि हमें कुछ डिजायर्ड कैश भी रखना है तो उसे हम अलग से ऐड कर देंगे। वैसे आज तक आईसीएआई ने डिजायर्ड कैश को अलग से ऑपरेटिंग साइकिल मेथड में नहीं पूछा। तो हमारे को जो मिलेगा वो annual operating cost divide by 365 multiply by operating cycle मिलेगा। अगर कुछ कैश बैलेंस है तो उसे अलग से जोड़ना है, उसको डिवाइड या मल्टीप्लाई नहीं करना। इसका दूसरा तरीका रहता है कि आप एनुअल ऑपरेटिंग कॉस्ट को नंबर ऑफ साइकिल से डिवाइड कर दो। तो नंबर ऑफ साइकिल्स बेसिकली कैसे निकलती हैं, नंबर ऑफ साइकिल निकलती हैं 365 डिवाइडेड बाई ऑपरेटिंग साइकिल। एक साइकिल से अगर आप डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा। तो जैसे आपकी 90 डेज की साइकिल है तो 365 डिवाइड बाई 90 आपकी अप्रोक्स फोर साइकिल्स हो गई, ठीक है। तो हमारे पास साइकिल नंबर ऑफ साइकिल्स निकालने का तरीका होता है three sixty five divide by एक बार की साइकिल का पीरियड। तो हमारे पास इस तरह से आता है और यहां पर हमने क्या किया है, थ्री सिक्सटी फाइव से डिवाइड किया है और ऑपरेटिंग साइकिल से मल्टीप्लाई किया है, यानी यहां पर ऑपरेटिंग साइकिल से मल्टीप्लाई है और थ्री सिक्सटी फाइव से डिवाइड है। और ये फॉर्मूला अगर आप देखें तो इसका जस्ट उल्टा है। तो यहां पर क्या किया गया कि यहां पर आपने ऑपरेटिंग साइकिल को मल्टीप्लाई किया है, तो आप यहां पे नंबर ऑफ साइकिल से डिवाइड कर दो। जैसे हमारा पूरे साल का खर्चा है तीन लाख पैंसठ हजार रुपए, तो हमारी ऑपरेटिंग साइकिल आई है four point zero five five, इस तरह से आया है। तो three lakh sixty five thousand divide four point zero five five five, आपके पास खर्चा आ गया नाइन्टी थाउजेंड। इस तरह से भी निकाल सकते हैं। तो जनरली जो बच्चे प्रीफर करते हैं, बच्चे प्रीफर करते हैं फर्स्ट वाला, हम भी उसी को प्रीफर करते हैं कि annual operating cost divide by three sixty five low, multiply by operating cycle period ले लो। अब हमारे पास सिचुएशन क्या आती है, एक एक तो आता है कि आर डब्ल्यू एफ डी और सी हमें दे दिया जाए, दूसरी सिचुएशन आती है कि ये हमें निकालना पड़ेगा, ठीक है जी। तो इसको निकालेंगे कैसे, निकालना बड़ा आसान है बच्चे। इसके जो फॉर्मूले होते हैं, इसके पांच फॉर्मूले हैं, पांच ही आइटम है, आर डब्ल्यू एफ डी और सी, ठीक है, आर डब्ल्यू एफ डी सी। बच्चे इसके फॉर्मूले पर परेशान हो जाते हैं कि न्यूमरेटर किसको रखें, डिनोमिनेटर किसको रखें। बड़े ध्यान से सुनना, एक ही बार में आपको समझ में आ जाएगा। रॉ मटेरियल का स्टोरेज पीरियड लेना है तो ऊपर एवरेज रॉ मटेरियल स्टॉक लो, ठीक है, आ गया जी। डब्ल्यू I P का पीरियड निकालना है तो डब्ल्यू I P का स्टॉक लो। फिनिश गुड्स लेना है तो एवरेज फिनिश गुड्स का स्टॉक लो। डेटर कलेक्शन पीरियड निकालना है तो ऊपर एवरेज डेटर्स रखो, और क्रेडिटर पीरियड निकालना है तो ऊपर एवरेज पेबल्स रखो। तो सबसे पहली चीज तो हमें न्यूमरेटर न्यूमरेटर क्लियर होने चाहिए। तो रॉ मटेरियल के स्टोरेज पीरियड के लिए रॉ मटेरियल का स्टॉक रखेंगे एवरेज, डब्ल्यू I P के लिए डब्ल्यू I P का एवरेज, फिनिश गुड्स के लिए फिनिश गुड्स का एवरेज, डेटर्स के लिए एवरेज रिसीवेबल्स और क्रेडिटर्स के लिए एवरेज पेबल्स रखेंगे। न्यूमरेटर तो क्लियर हो गया। अब डिनोमिनेटर बड़े आसान है। रॉ मटेरियल को हम लिंक करेंगे रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड से, रॉ मटेरियल को क्लिक करेंगे, क्लिक लिंक करेंगे रॉ मटेरियल की कंजम्पशन से, डब्ल्यू I P को लिंक करेंगे कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन से, फिनिश्ड गुड्स को लिंक करेंगे सीओजीएस से, और क्रेडिटर को लिंक करेंगे क्रेडिट परचेज से, और डेटर को सेल से। अब आ जाइए फिर से, डेटर को किससे करेंगे? क्रेडिट सेल से। क्रेडिटर को किससे करेंगे? परचेज से करेंगे क्रेडिट, ठीक है। रॉ मटेरियल को किससे करेंगे? रॉ मटेरियल कंजम्पशन से। डब्ल्यू I P और फिनिश गुड्स में फंसता है बच्चा बस, तो ध्यान रखिए डब्ल्यू I P को कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन से और फिनिश गुड्स को सीओजीएस से लिंक करना है, ठीक है। अब हमारे पास ऊपर आ गया, ऊपर एवरेज रखते हैं सबका स्टॉक और नीचे रखते हैं material consumption, cost of production, COGS, credit sale और क्रेडिट परचेज, ठीक है। अब यहां पर जो नीचे डिनोमिनेटर में रखा जाता है बेसिकली, तो वो रखा जाता है डेली के एक दिन का कितना होगा। तो जैसे रॉ मटेरियल कंजम्पशन रखनी है तो वो डेली की रॉ मटेरियल कंजम्पशन कितनी है ये रखना है हमें डिनोमिनेटर में। तो इसका आसान तरीका क्या होता है, क्वेश्चन आपको क्या करेगा, क्वेश्चन आपको दे देगा कि हमारी रॉ मटेरियल कंजम्पशन चार लाख रुपए है पूरे साल में और एवरेज रॉ मटेरियल स्टॉक है पचास हजार। अब बच्चा क्या करेगा, पचास हजार का एवरेज स्टॉक है, चार लाख रुपए की कंजम्पशन है, तो वर्किंग नोट बनाएगा कि चार लाख की कंजम्पशन है डिवाइड बाई थ्री सिक्सटी फाइव, तो एक दिन की कंजम्पशन कितनी होगी, one thousand ninety five point eight nine, तो one thousand nine five point eight nine होगी जी। फिर fifty thousand divide by one zero nine five point eight nine, forty five point six two day जा रहा है, इसको आप राउंड ऑफ करके फोर्टी सिक्स डेज कर सकते हैं, ठीक है। इस तरह से करेगा तो एक वर्किंग नोट बनाना पड़ गया अलग से। इसकी जगह आप क्या करो, आप यहां पर डेली रॉ मटेरियल कंजम्पशन मत रखो नीचे। आपने डेली के लिए क्या वर्किंग नोट बनाया, four lakh divide by three sixty five, तो आप एक काम करो, आप यहां पर ही four lakh divided by three sixty five रख लो। अब बताइए थ्री सिक्सटी फाइव डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर है तो ऊपर जाकर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो यहां पर हमारे पास आ जाएगा थ्री सिक्सटी फाइव ऊपर। तो ये फॉर्मूला आसान रहता है, इसमें आपको दिमाग नहीं लगाना। अब जरा देखिए क्या करना है हमें, फिर से एक बार शॉर्ट में सारे फॉर्मूले याद हो जाएंगे। रॉ मटेरियल स्टोरेज के लिए एवरेज रॉ मटेरियल स्टॉक रखना है, डिनोमिनेटर में हम पूरे साल की कंजम्पशन रखेंगे, थ्री सिक्सटी फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे। डब्ल्यूआईपी कन्वर्जन पीरियड के लिए हम डब्ल्यूआईपी का एवरेज स्टॉक रखेंगे, डिनोमिनेटर में कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन रखेंगे पूरे साल की, मल्टीप्लाई थ्री सिक्सटी फाइव कर देंगे। इसके बाद में फिनिश गुड्स के लिए हम लोग ऊपर फिनिश गुड्स का एवरेज स्टॉक रखेंगे, डिनोमिनेटर में सीओजीएस पूरे साल का रखेंगे, मल्टीप्लाई बाई थ्री सिक्सटी फाइव कर देंगे। हम डेटर कलेक्शन पीरियड के लिए एवरेज डेटर रखेंगे, डिनोमिनेटर में पूरे साल की क्रेडिट सेल रखेंगे, मल्टीप्लाई बाई थ्री सिक्सटी फाइव कर देंगे। और क्रेडिटर्स के लिए हम लोग ऊपर एवरेज क्रेडिटर्स रखेंगे, डिनोमिनेटर में क्रेडिट परचेज रखेंगे और मल्टीप्लाई बाई थ्री सिक्सटी फाइव कर देंगे। हमारे पास आर डब्ल्यू एफ डी और सी आ जाएगा, इन चारों को जोड़ देंगे, इसे माइनस कर देंगे, आपके पास ऑपरेटिंग साइकिल पीरियड आ जाएगा। जैसे ही पीरियड आएगा WORKING CAPITAL निकल जाएगी। Annual operating cost divide by three sixty five multiply by operating cycle period, काम खत्म हो जाएगा। ओके जी, आ जाइए अब देखते हैं इसका क्वेश्चन। इतना ही है method. BBQ thirty four, Following information is forecasted by the CS Limited for the year ending thirty-first March twenty-three. Balance as at first April twenty-two and thirty-first March twenty-three. तो ये ओपनिंग हो गए और ये क्लोजिंग हो गए, ठीक है। मैं इसके बराबर में एक छोटी सी जगह लेके यहां पे लिख देता हूं एवरेज।
रॉ मटेरियल का स्टॉक ओपनिंग पैंतालीस हजार, closing sixty five three fifty six, divide by two, average हो गया fifty five one seventy eight. Okay ji, thirty five thousand W I P का opening, fifty one three hundred closing, divide by two, forty three one fifty average W I P हो गया। Sixty one sixty one plus seventy one seventy five divide by two, finished goods का एवरेज स्टॉक हो गया six five one six eight. Okay जी, इसके बाद में one one two one two three plus one lakh thirty five thousand divide by two, average debtors हो गए one lakh twenty three thousand five hundred sixty two और हमारे पास fifty thousand seventy nine plus seventy thousand four six nine divide by two, average creditor हो गए sixty thousand two seventy four. मैंने जितने भी ओपनिंग क्लोजिंग थे सबका एवरेज निकाल दिया, ठीक है। इसके बाद में हमें दे दिया परचेज पूरे साल की सारी की सारी क्रेडिट पर है, परचेज हमें मिल गई, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन मिल गया, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड मिल गया, ऑपरेटिंग कॉस्ट पूरे साल की मिल गई, सेल क्रेडिट पे मिल गई। 365 डेज लेकर आपको क्वेश्चन करना है। आपसे पहले पूछा गया नेट ऑपरेटिंग साइकिल निकालिए, ठीक है। ये क्वेश्चन हम साथ के साथ करेंगे क्योंकि एक ही क्वेश्चन इसका बन सकता है, ऑपरेटिंग साइकिल एक बार में समझ में आ जाएगी, बहुत ही ज्यादा आसान है। तो हमें करना क्या है, R plus W plus F plus D minus C equals to हमारा आंसर आएगा। यहां जगह छोड़ रहा हूं मैं। सबसे पहले हमें निकालना है आर, मैं एक एक करके निकलवाता जाऊंगा। रॉ मटेरियल का पीरियड, तो ऊपर हमें रखना है average raw material stock, denominator में हमें रखना है रॉ मटेरियल कंज्यूम पूरे साल का, और मल्टीप्लाई बाई 365, शॉर्ट में लिखूंगा मैं जिससे जल्दी हो जाए। तो हमारे पास रॉ मटेरियल कंजम्पशन नहीं दी हुई, बताइए रॉ मटेरियल की कंजम्पशन कैसे निकालते हैं। Consumption equals to purchase plus closing minus, sorry opening plus purchase minus closing stock, raw material consumed आ जाएगा। तो 45,000 प्लस 4 लाख की purchase minus six five three five six, consumption हो गई three seven nine six double four, और ऊपर है double five one seven eight multiply by three sixty five, double five one seven eight divide by three seven nine six double four multiply three sixty five, ये आ गया जी 53 डेज। लो जी आर की वैल्यू आ गई 53 प्लस, अब डब्ल्यू की वैल्यू आप लोग बताइए कैसे आएगी। डब्ल्यू की वैल्यू के लिए average W I P four three one five zero divided by में कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आ जाएगा seven fifty multiply by three sixty five, four three one five zero और सेवन फिफ्टी आ जाओ जी ट्वेंटी पॉइंट नाइन नाइन, इक्कीस दिन हो गए जी। लो जी 21 दिन का आ गया डब्ल्यू। अब फिनिश गुड्स निकालना है। फिनिश गुड्स के लिए sixty five thousand one sixty eight का average finish goods, C O G S लेना है, सी ओ जी एस दिया हुआ है nine lakh fifteen thousand multiply by three sixty five, six five one six eight ये आ गया twenty five point nine nine, छब्बीस दिन। लो जी छब्बीस दिन आ गया फिनिश गुड्स। डेटर और क्रेडिटर बचे। डेटर हमारे पास भैया डेटर एवरेज कितने हैं, one twenty three five six two. इसके नीचे लेनी है क्रेडिट सेल, ये आ गई क्रेडिट सेल ग्यारह लाख रुपए, multiply by three sixty five, one two three five six two multiply three sixty five divide by ग्यारह लाख रुपए, ये आ गया फोर्टी वन डेज। लो जी फोर्टी वन डेज इसके आ गए। क्रेडिटर बचा बस। अब क्रेडिटर के अंदर हमारे पास आ, हमारे पास क्रेडिटर में average creditor sixty thousand two seventy four, purchase कितनी थी हमारे पास four lakh, multiply by three sixty five, six zero two seven four multiply three sixty five divide by four lakh, ये हमारे पास आ गया फिफ्टी फाइव डेज। लो जी फिफ्टी फाइव। हमारे पास ऑपरेटिंग साइकिल आ गई five three two one two six four one minus fifty five, eighty six days. तो ऑपरेटिंग साइकिल पीरियड जैसे ही आपके पास निकल गया एटी सिक्स डेज। अब सिंपल है, ये सारे के सारे आ गए कैलकुलेशंस। अब हमें इसके बाद में इन्होंने कहा है नंबर ऑफ साइकिल बताओ और WORKING CAPITAL बताओ। तो नंबर ऑफ साइकिल बड़ा सिंपल है, three sixty five divide by eighty six, four point two four cycle हमारी चलेगी। ओके, फिर पूछा है हमसे WORKING CAPITAL बताओ। WORKING CAPITAL के लिए हमें चाहिए ऑपरेटिंग कॉस्ट। ऑपरेटिंग कॉस्ट है नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड। अब देखिए nine lakh fifty thousand operating cost है, एक दिन की कितनी होगी, ऑपरेटिंग साइकिल एटी सिक्स डेज की है। Nine fifty divide by three sixty five multiply eighty six, two two three eight three six की WORKING CAPITAL आपको चाहिए, two two three eight three six. ये ऐसा था जिसमें हमें पीरियड निकालना पड़े। ओके, अब दूसरा एक क्वेश्चन है जिसमें पीरियड दिया हुआ है। तो पीरियड निकालने के फॉर्मूले आपको याद है ना, रॉ मटेरियल के लिए कंजम्पशन लेनी है, डब्ल्यूआईपी के लिए cost of production, finish goods के लिए सीओजीएस, डेटर के लिए क्रेडिट सेल और क्रेडिटर के लिए क्रेडिट परचेज। ओके, अब ये क्वेश्चन बड़ा फेमस है, तीन बार आ चुका है, दस नंबर में आता है, थर्टी फोर थर्टी फाइव दोनों आ चुके हैं तीन तीन बार, ये दोनों ही दस दस नंबर के हैं। The following information is provided by the DPS Limited for the year ending thirty first March twenty three. Raw material storage period fifty five days, WIP conversion period आपके पास में eighteen days, finished goods storage period twenty two days, debt collection period forty five days, creditor payment period sixty days. Annual operating cost twenty one lakh है, जिसमें two lakh ten thousand including है डेप्रिसिएशन जो नॉन कैश आइटम होता है। एक साल को थ्री सिक्सटी डेज लेकर आपको सोल्व करना है। ठीक है जी, सबसे पहला पॉइंट है ऑपरेटिंग साइकिल बताओ, मजाक कर रहे हैं। R plus W plus F plus D minus C हो गया जी, fifty five, eighteen, twenty two, forty five minus sixty. लो जी एटी डेज आ गई, एटी, लो जी एटी डेज आ गई। कह रहे हैं नंबर ऑफ साइकिल बताओ, और भी बड़ा मजाक, थ्री सिक्सटी डेज में कितनी साइकिल होंगी जब एटी डेज में एक साइकिल है।
लो जी 4.5 टाइम्स, पांच नंबर यहां पे मिल गए आपको इतने से काम के। इसके बाद में तीसरा कह रहा है amount of working capital required of the company on cash cost basis. अगर कुछ ना बोलता, ये कैश कॉस्ट बेसिस ना लिखा होता, सिर्फ कहता WORKING CAPITAL निकालो, तो 21 लाख की WORKING CAPITAL 360 days में, 21 लाख की ऑपरेटिंग कॉस्ट 360 डेज में हमारी साइकिल 80 डेज की ऐसे आ जाता। अब इसने कहा है कैश कॉस्ट पे निकालना है, तो हम इस 21 लाख में से पहले इस टू लाख टेन थाउजेंड को माइनस करेंगे और हम देखेंगे हमारी कैश कॉस्ट कितनी है। हमारी कैश कॉस्ट आ गई 18.9 लाख। तो अब हम इसकी जगह 21 लाख की जगह 18 लाख नाइन्टी थाउजेंड कर देंगे। ध्यान रखना है कैश कॉस्ट लिखा होगा तभी निकालना है, अदरवाइज टोटल अमाउंट पे निकालेंगे। तो 18 lakh ninety thousand divide by 360 multiply by 80, हमारी WORKING CAPITAL हो गई चार लाख बीस हजार रुपए। ओके जी, इसके बाद में कह रहा है the company is a market leader in its product, there is virtually no competitor in the market. Based on a market research, it is planning to discontinue sales on credit and deliver product based on prepayment. कह रहे हैं कि भाई हमारा जो हम मार्केट लीडर है, मोनोपोली है, अब हम क्रेडिट पे सेल नहीं देंगे। अब आप बताइए अगर आप क्रेडिट सेल नहीं करेंगे तो ये जो डेटर के 45 डेज लगते थे ये लगने बंद हो जाएंगे। ठीक है, कह रहे हैं thereby it can reduce its WORKING CAPITAL requirement substantially, इससे इसकी WORKING CAPITAL कम हो जाएगी। ऑब्वियस सी बात है, पहले आपकी 80 दिन की थी, अब 45 डेज का उधार बंद हो गया, तो 80 में से 45 अगर मैं माइनस कर दूं तो 35 डेज की अब आपकी WORKING CAPITAL रह गई सिर्फ। कह रहे हैं what would be the important point reduction in WORKING CAPITAL requirement due to such decision. इसकी वजह से WORKING CAPITAL में कितनी कमी होगी भैया, 45 दिन का जो पैसा फंसता था वो फंसना बंद हो जाएगा। बड़ा सिंपल, eighteen lakh ninety thousand three sixty days में है, 45 दिन का पैसा फंसना बंद, 236250 फंसना बंद हो गया, इतनी WORKING CAPITAL अब आपकी रिड्यूस हो जाएगी। अच्छा, अगर कहता हमें कि रिवाइज WORKING CAPITAL बताओ, तो रिवाइज WORKING CAPITAL अगर हमसे पूछता, इसने रिडक्शन पूछी है कि WORKING CAPITAL में रिडक्शन कितनी होगी, अगर हमसे रिवाइज WORKING CAPITAL पूछता तो हम करते 1890 डिवाइड बाई 360। अब 35 दिन की WORKING CAPITAL चाहिए सिर्फ, 1890 डिवाइड बाई 360, 35 डेज, 183750। तो अगर रिवाइज पूछता तो 183750 चाहिए, रिडक्शन पूछेगा तो 45 डेज की रिडक्शन होगी। जो भी एग्जाम में मांगे बता देंगे, अभी तक रिडक्शन ही पूछिए हर बार। ओके जी, ये हमारा काम हो गया इसका खत्म, हमारा ऑपरेटिंग साइकिल मेथड खत्म हो गया, इतना ही है, ये बहुत ही आसान।
जो बच्चे इसको छोड़ के जाना सोच रहे थे अब वो इसको छोड़कर नहीं जाएंगे, वो कहेंगे अरे वाह आ गया तो मजा आ जाएगा। सिंपल है बिल्कुल, सिर्फ ये दो क्वेश्चन आपने ऑपरेटिंग साइकिल के करने हैं, इसके बाहर से कोई क्वेश्चन ही नहीं है ऑपरेटिंग साइकिल में। अब दूसरा है estimation wise, component wise estimation. Component wise estimation क्या कहता है? कहता है कि आपको ना, आपने तो यहां पर क्या करा, एक पीरियड निकाला कि भाई नब्बे दिन आया पीरियड, अस्सी दिन आया पीरियड, आपने कहा पूरे साल में इतना खर्चा होता है तो मैं अस्सी दिन का मेरा WORKING CAPITAL में लगेगा। इस अप्रोच के साथ आप निकाल रहे थे। बोले अब हमें ना ऐसे नहीं चाहिए, हमें एक एक एलिमेंट बताओ कि रॉ मटेरियल स्टॉक कितने रुपए का है, आखिर डब्ल्यू आई पी का स्टॉक कितने रुपए का है। तो अब हमें एक एक आइटम निकालना है, रॉ मटेरियल कितने का है, डब्ल्यू आई पी कितने का है, फिनिश गुड्स कितने का है। अच्छा, जो ऑपरेटिंग साइकिल मेथड है, सीए इंटरमीडिएट में प्रीपेड और आउटस्टैंडिंग को इग्नोर किया गया है, जबकि अगर प्रीपेड हो तो प्रीपेड इस साइकिल को इंक्रीज करेगा क्योंकि प्रीपेड तो करंट एसेट्स है, और अगर आउटस्टैंडिंग कोई चीज हो तो वो इस साइकिल को कम करेगी। तो प्रीपेड और आउटस्टैंडिंग CA INTER में नहीं लिए। वैसे ऑपरेटिंग साइकिल मेथड में जो हाई लेवल के क्वेश्चन होते हैं और अदर कोर्सेज में होता है, वहां प्रीपेड और आउटस्टैंडिंग होते हैं। सीधी बात, जितनी भी करंट एसेट्स के आइटम है वो जुड़ते चले जाएंगे साइकिल में, और करंट लायबिलिटीज के जितने भी आइटम है वो माइनस होते जाएंगे। तो CA INTER में इसको बहुत लाइट लेवल पे रखा है। अब जो कंपोनेंट वाइज एस्टिमेशन है उसमें सब कुछ आएगा, उसमें प्रीपेड भी आएगा, उसमें आउटस्टैंडिंग भी आएगा, उसमें सारे खर्चे आएंगे। तो अब हमें एक एक आइटम को चुन के निकालना होगा। हमारे पास हमें करना क्या होगा, आप एक तो इनकम स्टेटमेंट बनाएंगे कि पूरे साल में क्या होने वाला है, और उसके बाद में WORKING CAPITAL का एस्टिमेशन कर देंगे। तो WORKING CAPITAL में हम क्या करेंगे, एक स्टेटमेंट बनाएंगे जैसे करंट एसेट्स, उसमें रॉ मटेरियल का स्टॉक, डब्ल्यू आई पी का stock, finished goods, debtor, prepaid, cash और कोई करंट एसेट हो जोड़ लो, टोटल ए आ गया। फिर हम निकालेंगे करंट लायबिलिटीज, क्रेडिटर, आउटस्टैंडिंग, कोई भी, कोई भी प्रोविजन है वो सारी चीजें आ जाएंगी, total B. A minus B करेंगे तो WORKING CAPITAL आ जाएगी। कई बार क्वेश्चन आपको कहेगा कि हमें कुछ मार्जिन रखना है या कुछ प्रोविजन बनाना है। मार्जिन या प्रोविजन का मतलब है कि जैसे हमारे हिसाब से WORKING CAPITAL आ रही है दस लाख, लेकिन हमें लगता है कि दस परसेंट ऊपर या नीचे हो सकता है, हो सकता है दस परसेंट ज्यादा की जरूरत पड़ जाए, दस परसेंट कम की, तो कल को हमें पैसे कम नहीं पड़ने चाहिए, हमारा बिजनेस नहीं रुकना चाहिए। तो दस परसेंट का मार्जिन या प्रोविजन बोल रहा है तो हम वो जोड़ देंगे। तो जैसे हमारी WORKING CAPITAL दस लाख आई, दस परसेंट मार्जिन रखना है हमें, तो हम सीधे कर देंगे कि भाई ग्यारह लाख रुपए रख लो टोटल। तो WORKING CAPITAL after safety margin और WORKING CAPITAL before safety margin, ये सिर्फ तब जब मार्जिन के लिए क्वेश्चन बोले। ओके, अब इसके अंदर एक आइटम आएगा, एग्जामिनर वैसे तो हमें कुछ नहीं बोलेगा, तो हम टोटल अप्रोच होती है एक, टोटल अप्रोच के अंदर हम सारे खर्चे कंसीडर करते हैं। एक होती है cash cost approach. Cash cost approach में हम डेप्रीशिएशन को और प्रॉफिट को, इन दोनों चीजों को पूरी तरह से इग्नोर कर देते हैं। तो कैश कॉस्ट और टोटल अप्रोच से अलग अलग क्वेश्चन आएंगे, मैं दोनों क्वेश्चंस का आपको फर्क दिखाऊंगा, दोनों में फर्क क्या रहेगा वो बताता हूं आपको। रॉ मटेरियल के स्टॉक में कोई फर्क नहीं है, रॉ मटेरियल का स्टॉक जैसे वैल्यूड होना है वैसे ही होगा। डब्ल्यूआईपी के स्टॉक में आपके मटेरियल वेजेज के कंपोनेंट में कोई फर्क नहीं है। जो ओवरहेड का कंपोनेंट है, टोटल अप्रोच कहती है कि स्टॉक वैल्यूएशन में डेप्रीशिएशन भी कंसीडर किया जाएगा। तो वैल्यू स्टॉक वैल्यूएशन में डेप्रीशिएशन को टोटल अप्रोच कंसीडर करती है, कैश कॉस्ट कहती है हम उसको एक्सक्लूड करेंगे। तो बस ये ध्यान रखना है कि कैश कॉस्ट में डेप्रीशिएशन स्टॉक वैल्यूएशन में एक्सक्लूड होगा और टोटल अप्रोच में इंक्लूडिंग रहेगा। तो टोटल अप्रोच में डेप्रीशिएशन के साथ कंसीडर करेंगे, कैश कॉस्ट अप्रोच में डेप्रीशिएशन हटा के कंसीडर करेंगे। वो मैं आपको दिखाऊंगा जब क्वेश्चन आएगा अभी। फिनिश गुड्स की वैल्यूएशन होनी है, उसमें भी वही, यहां पर डेप्रीशिएशन इंक्लूड रहेगा, यहां एक्सक्लूड रहेगा। ओके, डेटर्स की बात आती है तो डेटर्स कहे गए कि दो तरीके से आप निकाल सकते हैं। स्टडी मैट ने दोनों तरीके दिए हैं। एक है क्रेडिट सेल की कॉस्ट कितनी लगी है, जैसे हमारी क्रेडिट सेल की जैसे कॉस्ट ऑफ सेल आई दस लाख, प्रॉफिट आया दो लाख रुपए, सेल हुई ट्वेल्व लाख। तो डेटर मान लीजिए वन मंथ के है, तो हमारे पास तरीका क्या बताया स्टडी मैट ने, कहा या तो बारह लाख का वन बाई ट्वेल्व निकाल लो, एक लाख रुपए के डेटर ने, या फिर कॉस्ट ऑफ सेल का वन बाई ट्वेल्व निकाल लो। सर कॉस्ट ऑफ सेल का वन बाई ट्वेल्व क्यों निकालेंगे? Eighty three thousand three hundred thirty three. देखो हमें WORKING CAPITAL का एस्टिमेशन करना है। WORKING CAPITAL का एस्टिमेशन करने का हमारा बेस क्या था, हमें वो पैसा मंगवाना है एप्लीकेशन ऑफ फंड से। तो मुझे बताइए हमें जो पैसा मंगवाना है वही तो मंगवाएंगे जो लगा है। तो मुझे बताइए हमारी जेब से पैसा लगा कितना है, दस लाख रुपए लगे या बारह लाख रुपए लगे? तो हमारी जेब से तो लगे दस लाख। तो दो मेथड दिए हैं WORKING CAPITAL चैप्टर ने कि आप कॉस्ट ऑफ सेल पे भी निकाल सकते हो और सेल पे भी। तो हम कॉस्ट के बेसिस पे निकाल के चलेंगे, ये हमारा प्रीफर्ड रहेगा। तो मोस्ट ऑफ द सजेस्टेड इसी से आते हैं, बाकी एग्जाम में आप दोनों से निकाल सकते हो, एग्जामिनर दोनों पे नंबर पूरे दे देते हैं। तो डेटर हमारे पास ऑल्टरनेटिव वन है कि कॉस्ट ऑफ क्रेडिट सेल पे निकालो जिसमें डेप्रीशिएशन इंक्लूड होगा। ऑल्टरनेटिव टू है क्रेडिट सेल पे लो, कॉस्ट पे नहीं बल्कि पूरी क्रेडिट सेल जितनी टोटल सेल है उस पे लो। कैश कॉस्ट अप्रोच कहती है कि हम कॉस्ट पर ही लेंगे और डेप्रीशिएशन को कंसीडर नहीं करेंगे। तो कैश कॉस्ट का सीधा हिसाब है, डेप्रीशिएशन और प्रॉफिट को कंसीडर मत करो, ठीक है। इसके बाद में प्रीपेड वेजेज आ जाती है, कोई दिक्कत नहीं। कैश एंड बैंक आ जाता है, कोई दिक्कत नहीं। क्रेडिटर आ जाते हैं, आउटस्टैंडिंग वेजेज, कोई दिक्कत नहीं।
आपके पास आते हैं ओवरहेड प्रीपेड या आउटस्टैंडिंग। तो प्रीपेड या आउटस्टैंडिंग ओवरहेड की बात आती है तो ध्यान रखिए non cash item, non cash item कभी भी प्रीपेड नहीं हो सकता, कभी भी आउटस्टैंडिंग नहीं हो सकता। अब डेप्रीशिएशन है, डेप्रीशिएशन ना कभी प्रीपेड हो सकता है ना आउटस्टैंडिंग। आउटस्टैंडिंग या प्रीपेड वो चीजें होती हैं जिनकी कैश में पेमेंट की जाए। तो कोई भी अप्रोच हो, टोटल अप्रोच हो या फिर आपकी कैश कॉस्ट अप्रोच हो, कोई भी अप्रोच हो, प्रीपेड या आउटस्टैंडिंग के अंदर डेप्रीशिएशन एक्सक्लूड ही होगा। यानी डेप्रीशिएशन वाला पार्ट कभी भी आउटस्टैंडिंग या प्रीपेड नहीं हो सकता। तो यहां लिखा हुआ है depreciation can never be outstanding और प्रीपेड। दूसरा, डेटर्स को कॉस्ट ऑफ क्रेडिट सेल पे प्रीफर्ड है निकालना, ठीक है। इसके अलावा आपके पास डेप्रीशिएशन और प्रॉफिट पूरी तरीके से इग्नोर होगा कैश कॉस्ट में। और आपके पास अगर क्वेश्चन कुछ ना बोले तो टोटल अप्रोच लगानी है, क्वेश्चन साइलेंट रहे तो टोटल अप्रोच, वरना क्वेश्चन कहेगा कैश कॉस्ट अप्रोच। इसके अलावा एक डब्ल्यू I P की एजम्पशन रहती है। डब्ल्यू I P की एजम्पशन ये कहती है कि अगर आपको कुछ ना बताया जाए कि डब्ल्यू I P में कितना कितना काम हो चुका है, तो आप मानेंगे मटेरियल हंड्रेड परसेंट लग चुका है, लेबर ओवरहेड फिफ्टी फिफ्टी परसेंट लगे हैं। वैसे क्वेश्चन आपको बताएगा, तो जैसे लिखा हो कि W I P one month का है, तो आप मानेंगे जो W I P one month का है इसके अंदर मटेरियल तो हंड्रेड परसेंट लगा हुआ है, लेबर एंड ओवरहेड फिफ्टी परसेंट लगे हुए हैं, अगर क्वेश्चन साइलेंट हो तो। ओके, अब मैं कैश कॉस्ट और टोटल अप्रोच को बहुत सिंप्लीफाई कर देता हूं, जितना इतना बड़ा इसमें बच्चों का कंफ्यूजन रहता है। अभी मैंने सारे पॉइंट बढ़ाए बताए हैं, अब मैं सिंपल सा आपको बताता हूं कि क्या बात याद रखने वाली है। बात याद रखने वाली है सिर्फ ओवरहेड कभी भी आउटस्टैंडिंग या प्रीपेड, डेप्रीशिएशन इनमें नहीं हो सकता। तो डेप्रीशिएशन आउटस्टैंडिंग या प्रीपेड नहीं हो सकता, point number one. Point number two, total approach में W I P stock, finish goods stock और डेटर्स, इन तीनों के अंदर डेप्रीशिएशन जुड़ा हुआ होगा, और W I P finish goods और डेटर के अंदर कैश कॉस्ट में वो डेप्रीशिएशन जुड़ा हुआ नहीं होगा। बस इतना ही फर्क है, बाकी सब कुछ सेम है। यानी अगर हम कहें कि टोटल अप्रोच और कैश कॉस्ट में क्या फर्क है, बच्चे बहुत दिमाग लगाते हैं इसमें, तो सिंपल सी बात, W I P, finished goods, debtors, ये तीन ही चीजें हैं, इनमें डेप जुड़ा हुआ होगा टोटल अप्रोच में, इनमें डेप नहीं होगा कैश कॉस्ट अप्रोच के अंदर। बात खत्म, और कोई दिमाग नहीं लगाना। प्रीपेड और आउटस्टैंडिंग की बात की जाए तो उसमें डेप्रीशिएशन कभी हो ही नहीं सकता, क्योंकि डेप्रीशिएशन आउटस्टैंडिंग या प्रीपेड नहीं हो सकता, ठीक है।
तो हमारे पास अगर मोटी बात है तो W I P finish goods और डेटर में डेप्रीशिएशन इंक्लूड होगा टोटल में और कैश कॉस्ट में इंक्लूड नहीं होगा, बस इतना ही फर्क है, बाकी कोई दोनों में फर्क नहीं है। ठीक है जी, अब क्वेश्चन देखेंगे फिर आपको बात समझ में आनी शुरू होगी। क्वेश्चन आराम से देखना है बिल्कुल। बीबीक्यू थर्टी सिक्स आ जाइए पढ़ते हैं। Beta limited manufacture a product used in steel industry. The following information regarding the company is given for your consideration. The cost structure of Beta Limited product is as given below. Raw material per unit eighty rupees है, direct labor twenty rupees per unit है, ओवरहेड अस्सी रुपए पर यूनिट है जिसमें बीस रुपए का डेप्रीशिएशन जुड़ा हुआ है, यानी sixty rupees per unit cash expense है और twenty rupees per unit depreciation का आइटम है। ओके, वन एटी टोटल कॉस्ट है, बीस रुपए का प्रॉफिट है, सेल प्राइस दो सौ रुपए है। Expected level of production nine thousand unit per annum है, ये नाइन थाउजेंड यूनिट पर एनम हम अगले साल बेचने वाले हैं और बनाने वाले हैं। रॉ मटेरियल हमारे पास स्टोर्स में जो रहेगा इसको छोड़ते हैं, सबसे पहले हम लोग इसका इनकम स्टेटमेंट बनाएंगे। तो नाइन थाउजेंड यूनिट पर मटेरियल कितना लगेगा, अस्सी रुपए से, लेबर कितनी लगेगी, अस्सी रुपए से, ओवरहेड में कैश वाला खर्चा सिक्सटी और डेप्रीशिएशन वाला बीस रुपए से लग जाएगा। टोटल कॉस्ट आ जाएगी, बीस रुपए से प्रॉफिट जोड़ेंगे और बेच देंगे। ये इसका income statement. Raw material, direct labour, overhead, cash में डेप्रीशिएशन अस्सी रुपए, बीस रुपए, साठ रुपए, बीस रुपए, टोटल कॉस्ट आ गई, प्रॉफिट जोड़ दिया, ये सेल आ गई। ठीक है जी, इनकम स्टेटमेंट बनकर तैयार हो गया। इनकम स्टेटमेंट में हम ये मानकर चलते हैं, जब हम एस्टिमेशन ऑफ WORKING CAPITAL करते हैं कि ओपनिंग और क्लोजिंग स्टॉक एक बराबर है, तो यानी रॉ मटेरियल की परचेज और रॉ मटेरियल की कंजम्पशन सेम है। रीजन, ओपनिंग और क्लोजिंग स्टॉक ये एज्यूम किए जाते हैं वो इक्वल है जब तक आपको नहीं पता तब तक। अगर क्वेश्चन खुद बता दे ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक कितना है तो उसे वैसे ही माना जाएगा। तो इसमें सिंपल सा होता है, रॉ मटेरियल कितना लगा, लेबर कितनी लगी, ओवरहेड कितने लगे, सीओजीएस आ गया, प्रॉफिट जोड़ा और सेल आ गई। ठीक है, अब यहां पर आगे कहानी चालू होगी कि भाई हमारे पास में कितना कितना हमारे को स्टॉक रखना है। मैं आपके सामने एक एक चीज करवाऊंगा, ध्यान से देखना। सबसे पहले raw material are expected to remain in store for on an average two month, दो महीने रॉ मटेरियल का स्टोर रहे, स्टॉक रहेगा। तो रॉ मटेरियल है सेवन ट्वेंटी का, टू मंथ निकाल लो कितना हो गया, seven twenty two by twelve, one lakh twenty thousand का हो गया रॉ मटेरियल का स्टॉक। ठीक है जी, इसके बाद कह रहे हैं W I P fifty percent complete as to conversion cost. Conversion cost का मतलब होता है लेबर एंड ओवरहेड। कन्वर्जन यानी लेबर और ओवरहेड रॉ मटेरियल को कन्वर्ट करते हैं बेसिकली, तो कन्वर्जन कॉस्ट में लेबर और ओवरहेड आते हैं। Will approximately half month production, ये आधे महीने का है, तो लेबर ओवरहेड तो हो गए फिफ्टी परसेंट। मटेरियल के बारे में नहीं बताया तो मटेरियल हमें हंड्रेड परसेंट लेना है, मटेरियल हंड्रेड, लेबर ओवरहेड फिफ्टी, ये एजम्पशन रहती है। ठीक है, अब जरा देखिए हमारे पास अब डब्ल्यू I P की बात आई तो डब्ल्यू I P में मटेरियल, लेबर एंड ओवरहेड दो चीजें आएंगी। मटेरियल है सात लाख बीस हजार का, लेबर एंड ओवरहेड की बात करूं मैं तो ये लेबर है और ये ओवरहेड है। टोटल अप्रोच चल रही है अभी, जब तक क्वेश्चन नहीं बोलेगा टोटल अप्रोच, तो डेप्रीशिएशन को भी कंसीडर करेंगे। तो लेबर हो गई वन एटी की, ओवरहेड हो गए सेवन ट्वेंटी के, और डेप्रीशिएशन को कंसीडर कर लिया भैया आपने तो, हाँ जी टोटल अप्रोच है, तो स्टॉक वैल्यूएशन में कंसीडर होगा। ये रॉ मटेरियल निकाला था हमने, ये अभी डब्ल्यू I P निकाल रहे हैं। ठीक है जी, तो मटेरियल आधा महीने के लिए फंसेगा डब्ल्यू I P में, लेबर ओवरहेड आधा महीने के लिए फंसेंगे डब्ल्यू I P में, ये हंड्रेड परसेंट लगेगा और ये दोनों फिफ्टी परसेंट लगेंगे। ये डब्ल्यू I P की वैल्यूएशन आएगी सात लाख बीस हजार, आधा महीना हंड्रेड परसेंट तीस हजार रुपये हो गए, और ये हो गया नौ लाख रुपए, fifty percent eighteen seven fifty के ये हो गए। ये हमारा डब्ल्यू I P आ गया। ठीक है जी, दिखाता भी जाता हूं आपको। रॉ मटेरियल का stock one twenty, W I P thirty और एटीन सेवन फिफ्टी। इसके बाद में अब बात करेगा ये फिनिश गुड्स की। कह रहा है फिनिश्ड गुड्स एक महीने के लिए है। ठीक है जी, तो फिनिश गुड्स आता है कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड पर, तो सोलह लाख बीस हजार रुपए की टोटल कॉस्ट है एक महीने के लिए। क्या इस सोलह लाख बीस हजार में डेप्रीशिएशन है? यस है, इसमें जुड़ा हुआ है इसमें, तो टोटल अप्रोच है, तो स्टॉक वैल्यूएशन में डेप्रीशिएशन कंसीडर होगा। वन थर्टी फाइव आ गया जी, वन थर्टी फाइव आ गया। इसके बाद में कह रहा है जी two month credit is normally allowed to debtor, और यहां पे कह रहा है cash sale are seventy five percent less than credit sale. तो कह रहा है कि कैश में जो सेल है वो क्रेडिट सेल से सेवेंटी फाइव परसेंट कम है। तो जैसे मान लीजिए आपकी क्रेडिट सेल एक्स है, तो कैश सेल जो होगी वो पॉइंट टू फाइव एक्स होगी। ऐसा कैसे बोल रहा हूं मैं, जरा फिर से पढ़िए। Cash sale are seventy five percent less than credit sale, credit sale से पिछहत्तर परसेंट कम है। आप किसी चीज से पिछहत्तर परसेंट कम हो तो आप पच्चीस परसेंट हो उसके। तो अगर क्रेडिट सेल एक्स है तो cash sale point two five X हो गई। अब हमें लेना क्या है डेटर की वैल्यूएशन के लिए, डेटर टू मंथ्स के लेने हैं, तो दो महीने के डेटर लेने हैं, और डेटर्स किस पे वैल्यूट करने हैं, दो ऑप्शन है, सेल भी ले सकते हो और कॉस्ट भी। तो हम कॉस्ट लेके चलेंगे। तो भैया कॉस्ट कितनी आ गई हमारे पास, कॉस्ट आ गई हमारे पास सोलह लाख बीस हजार। सोलह लाख बीस हजार टोटल कॉस्ट है सेल की, जिसमें कैश में पॉइंट टू फाइव एक्स है और क्रेडिट पर एक्स है, तो one point two five X equals to सोलह लाख बीस हजार हो गए।
एक्स की वैल्यू अगर निकालें तो सोलह लाख बीस हजार divide by one point two five, सोलह लाख बीस हजार divide by one point two five, twelve lakh ninety six thousand हो गई क्रेडिट सेल वाला हिस्सा। तो क्रेडिट सेल वाला हिस्सा twelve lakh ninety six thousand आपके पास आ गया। इसका अब मैं अब आपको सिंपल सा तरीका बताता हूँ। और दूसरा, ये तो एक्स बना के दिखा दिया, कैश में है पॉइंट टू फाइव, क्रेडिट पर है मान लीजिए वन, तो बेसिकली पॉइंट टू फाइव को अगर मैं चार गुना कर दूं तो ये वन बन जाएगा, और वन को चार गुना कर दूं तो फोर, तो इनका ratio one is to four हो गया। तो वन इस टू फोर का रेशो है, इसका मतलब जो टोटल सेल है आपकी उसका वन बाई फाइव और फोर बाई फाइव करेंगे तो ट्वेंटी परसेंट कैश सेल है और एटी परसेंट क्रेडिट सेल है। पर ये थोड़ा ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाता है बच्चे के लिए, हम लोग के लिए तो आसान है। तो मैं हमेशा कहता हूँ एक्स बना के निकालो, सिंपल रहेगा कि भैया credit sale X, cash sale point two five X, one point two five X हो गया सिक्सटीन ट्वेंटी, और आपके पास एक्स आ गया ट्वेल्व नाइन्टी सिक्स। ये दो महीने का उधार देना है आपको, twelve ninety six divide by two lakh sixteen thousand आ गया भाई डेटर की वैल्यू। तो ये हमारे पास डेटर आ गए टू लैख सिक्सटीन थाउजेंड। इसके बाद में कह रहा है हमसे कैश बैलेंस रख लेना सिक्सटी सेवन फाइव हंड्रेड, लो जी रख लिया कैश बैलेंस। ये हमारे पास करंट एसेट्स आ गई सारी की सारी। इसके बाद में अब क्रेडिटर्स यहां पर छुपे हुए हैं, credit allowed by supplier one month, तो हमारे पास सेवन ट्वेंटी का रॉ मटेरियल है, वन मंथ क्रेडिट साठ हजार रुपये आ गया। लो जी क्रेडिटर आ गए हमारे पास साठ हजार। इसके अलावा क्वेश्चन ने और कुछ नहीं दिया, लेकिन अगर मान लीजिए इसमें क्वेश्चन कहता कि भाई आउटस्टैंडिंग ओवरहेड्स हैं, आउटस्टैंडिंग ओवरहेड्स हैं वन मंथ के, तो हम क्या करते हैं आउटस्टैंडिंग ओवरहेड में हम ओवरहेड का डेप्रीशिएशन आउटस्टैंडिंग नहीं करते, सिर्फ जो कैश वाले थे फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड उनका वन बाई ट्वेल्व निकालते। तो ये ध्यान रखना होता है कि आउटस्टैंडिंग प्रीपेड में डेप्रीशिएशन नहीं आएगा, चाहे कोई भी अप्रोच हो। टोटल अप्रोच में स्टॉक वैल्यूएशन वगैरह में सब जगह पर आ जाएगा। अभी कैश कॉस्ट का क्वेश्चन आएगा, वो दिखाऊंगा कैसे होता है। ठीक है जी, तो हमारे पास आ गई जी सिक्सटी, ए माइनस बी कर दिया। फिर कह रहे हैं सेफ्टी मार्जिन टू परसेंट रख लो, ट्वेंटी परसेंट रख लो, तो ट्वेंटी परसेंट इसमें आप जोड़ दीजिए WORKING CAPITAL में जो भी आया था, आपकी WORKING CAPITAL इंक्लूडिंग प्रोविजन या इंक्लूडिंग सेफ्टी मार्जिन आ जाएगी। क्वेश्चन खत्म। दस नंबर में क्वेश्चन आता है, आराम से करके दिखाया है, आप सभी को पहले से आता है ये, फिर से आपको अच्छे से रिकॉल हो गया होगा। BBQ थर्टी सेवन, ये कैश कॉस्ट वाला क्वेश्चन है, यहां दिखा भी दूंगा आपको cash cost. The following annual figures relate to X Y Z company. जी बताइए, सेल्स थर्टी सिक्स लाख है, दो महीने के उधार पर है, okay. Material consume nine lakh है, supplier extend two month credit, जो हमारे को सप्लायर क्रेडिट देता है यानी क्रेडिटर दो महीने का उधार देते हैं हमें। वेजेज सेवन लाख ट्वेंटी थाउजेंड है, one month lag in payment, lag का मतलब होता है डिले करना, आउटस्टैंडिंग, तो ये आउटस्टैंडिंग है। इसमें एक और चीज आती है, कई बार ना बच्चा क्या करता है, जैसे यहां पर लिखा होता है वेजेज पेड, सेवन ट्वेंटी। तो यहां लिखा होता है one month lag in payment, इसका मतलब एक महीने की पेमेंट डिले हो रही है। तो बच्चा पेड को कहने लग जाता है कि सर ये ग्यारह महीने की होगी ना फिर। तो मैं आपको बताता हूं, वन मंथ का लैग है, इसका क्या मतलब है कि सेवन ट्वेंटी पे हुई है, ये देखो ये बारह महीने का डेटा है। अब बच्चे का कहना है कि सर ग्यारह महीने की ही पे हुई होगी, सेवन ट्वेंटी पेड है टोटल। बच्चा कहता है सर ग्यारह महीने की पे हुई होगी क्योंकि हमारा जो लास्ट मंथ है दिसंबर मान लेता हूं मैं, उसकी पेमेंट तो अगले साल होगी। आपकी बात बिल्कुल सही है, हमारे दिसंबर की पेमेंट अगले साल होगी, पर एक बात सोचिए पिछले साल के दिसंबर की पेमेंट भी तो हमने करी होगी। तो अगर हमारा एक महीना आगे चला गया है तो पीछे जो वाला जो एक महीना था पिछले साल का वो भी तो हमने पे किया होगा। तो आपने ट्वेल्व में से जो हमारा एक महीना गया उसे माइनस करके बोल दिया ग्यारह महीने, जरा पिछले वाला जो एक महीना पे किया है उसे भी तो ऐड करके बारह महीने बताइए। तो बेसिकली ये डेटा बारह महीने के होते हैं, तो आप ये कंफ्यूज ना हो कि सर ये ग्यारह महीने का डेटा है। तो ये डाउट आता है कई बच्चों के मन में, अब निकल गया होगा जिनके मन में डाउट हो गए। तो वेजेज पेड आ गई जी, वन मंथ की आउटस्टैंडिंग है, ओके। आगे कह रहे हैं कैश मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस, अच्छा कैश वाले दे रहे हो तुम, okay okay. One month lag in payment nine sixty है, और एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस भी वन मंथ का आउटस्टैंडिंग है टू फोर्टी है। सेल प्रमोशन क्वार्टरली एडवांस है यानी ये प्रीपेड है, ये वन ट्वेंटी है, ये सारे खर्चे दे दिए, ठीक है। The company sells its product on gross profit twenty five percent, पच्चीस परसेंट ग्रॉस प्रॉफिट है यानी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड पिछहत्तर परसेंट है आपका। Depreciation is considered as a part of cost of production, depreciation को कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में कंसीडर किया गया है। अब मैं आपको जो है निकाल के दिखाता हूं सीओजीएस कैसे आएगा। सेल देखिए कितनी है, सेल है इनकी थर्टी सिक्स लाख, तो थर्टी सिक्स लाख का अगर मैं सेवेंटी फाइव परसेंट निकालूं तो सीओजीएस आ जाएगा ट्वेंटी सेवन लाख। इस ट्वेंटी सेवन लाख में मटेरियल होगा, लेबर होगा और ओवरहेड होंगे, मैन्युफैक्चरिंग ओवरहेड। जो एडमिन और सेलिंग ओवरहेड हैं वो सीओजीएस के बाद में आते हैं। तो एडमिन ओवरहेड के लिए दो केस होते हैं कि उसे रिलेटेड टू प्रोडक्शन मानना है या नॉट रिलेटेड टू प्रोडक्शन। तो पूरे आईसीएआई के स्टडी मैट में, आरटीपी में, एमटीपी में, प्रैक्टिस मैनुअल में, पास्ट ईयर क्वेश्चन में सिर्फ दो क्वेश्चन है जिसमें एडमिन को रिलेटेड टू प्रोडक्शन माना है। वो दोनों क्वेश्चन मैंने यहां पर रखे हुए हैं बूस्टर में, क्योंकि वो बच्चे को कंफ्यूज करते हैं। तो दो क्वेश्चन हैं जिनमें एडमिन रिलेटेड टू प्रोडक्शन माना है, बाकी सब में एडमिन को नॉट रिलेटेड टू प्रोडक्शन माना है, यानी कि वो सीओजीएस के बाद में ही आएंगे। तो हमें सीओजीएस के बाद में लेना है हमेशा। वो दोनों क्वेश्चन मैंने यहाँ बूस्टर में रखे हैं, उन्हें मार्क करवाऊंगा कि इसमें ध्यान रखना। उन दोनों क्वेश्चन में एग्जाम में आपको अगर आ गए तो एडमिन को रिलेटेड टू प्रोडक्शन मान के करना है, वरना आईसीएआई मोस्ट प्रोबेबली नंबर काट सकता है, क्योंकि आईसीएआई कहता है जो स्टडी मैट में क्वेश्चन है उसे वैसा ही करके आओ।
जब तक वो गलत ना हो। तो ठीक है जी, मटेरियल कितना है अब इसमें, यह देखिए मटेरियल नाइन लाख का है, लेबर कितनी है सेवन पॉइंट टू लाख है। अब बताइए नाइन लाख का material, seven lakh twenty thousand की लेबर और टोटल सत्ताईस लाख रुपए, तो दस लाख अस्सी हजार के मैन्युफैक्चरिंग ओवरहेड हो गए आपके। ठीक है, इसमें कहा गया है कि कैश मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस नाइन सिक्सटी है, तो दस लाख अस्सी हजार में कैश वाले जो थे आपके वो नाइन सिक्सटी हैं। तो बताइए बचा हुआ हो गया डेप्रीशिएशन एक लाख बीस हजार, बैलेंसिंग फिगर। तो हमारे पास थर्टी सिक्स लाख की सेल है, सेवेंटी फाइव परसेंट उसका सीओजीएस सत्ताईस लाख आ गया, material nine lakh, labour seven point two lakh और मैन्युफैक्चरिंग ओवरहेड टेन एटी हो गए। टेन एटी में नाइन सिक्सटी कैश में दिए हुए हैं, बाकी आपके डेप्रीशिएशन आ गया वन ट्वेंटी। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन की समझ बनती है। अब आगे चलते हैं, अभी मैं आपको बताऊंगा कि इस क्वेश्चन को एग्जाम में बड़े लाइटली कैसे किया जा सकता है। तो दे दिया कि भाई ग्रॉस प्रॉफिट ट्वेंटी फाइव परसेंट है, डेप्रीशिएशन इसका पार्ट है। It keep one month stock each of raw material and finish goods. Raw material और फिनिश गुड्स का एक एक महीने का रख लेना। कैश बैलेंस वन लाख रखना, ट्वेंटी परसेंट सेफ्टी मार्जिन रखना, ignore W I P, W I P question में है ही नहीं, बहुत बढ़िया। Find out requirement of working capital on cash cost basis. अब मुझे बताइए कैश कॉस्ट बेसिस क्या करता है? डेप्रीशिएशन को इग्नोर करता है। इन्होंने यहां लिखा है कैश मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस, इसका मतलब इन्होंने यहां पर डेप्रीशिएशन को नहीं लिया। तो भाई जब डेप्रीशिएशन लिया ही नहीं है और हमें लेना भी नहीं है तो फिर डेप्रीशिएशन की बात ही क्यों करनी? सीधे मटेरियल उठाओ, लेबर उठाओ, कैश वाले ओवरहेड उठाओ, डेप्रीशिएशन तो वैसे भी हमें नहीं जोड़ना था। तो ये सब कुछ हमें करने की जरूरत ही नहीं है। कैश कॉस्ट है तो सीधे खर्चा उठाओ, material, wages, manufacturing expense, cash वाले। अगर डेप्रीशिएशन जुड़ा होता तो हमें वो एक्सक्लूड करना होता, अगर डेप्रीशिएशन जुड़ा होता तो एक्सक्लूड करना होता क्योंकि कैश कॉस्ट है। अच्छा, अगर यही क्वेश्चन टोटल अप्रोच का होता तो इसमें हमें डेप्रीशिएशन को भी जोड़ के दिखाना पड़ेगा। तो यहां पर कैश कॉस्ट है तो कैश कॉस्ट के अंदर डेप्रीशिएशन नहीं लेना होता। ये बड़ा फेमस क्वेश्चन है और बच्चा इसमें बहुत फंसता है। वो क्या करता है, पहले डेप्रीशिएशन निकालता है, वो कहता है सर सीओजीएस दिया हुआ है, सर ग्रॉस प्रॉफिट दिया हुआ है, क्या करूं? अरे बच्चे, जहां ये कैश कॉस्ट लिखी है, ये जो लाइन है पच्चीस परसेंट और डेप्रीशिएशन पार्ट है, इस लाइन का कोई काम ही नहीं है, बच्चे को बेवकूफ बनाने के लिए दी गई है। तो ठीक है जी, हमने ले लिए कैश वाले, raw material, wages, manufacturing expense, admin और सेल प्रमोशन आ गए, हमारे पास कॉस्ट ऑफ सेल आ गई। अब रॉ मटेरियल को कैसे वैल्यूड करेंगे? नाइन लाख का वन मंथ। क्रेडिटर कैसे आएंगे? नाइन लाख के टू मंथ। वेजेज कैसे आ जाएंगी? आउटस्टैंडिंग जितने भी दिया होगा वन मंथ दिया शायद। मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस कैश वाले ही हैं, वन मंथ का आउटस्टैंडिंग है। एडमिन एक्सपेंस वन मंथ के आउटस्टैंडिंग है। सेल प्रमोशन एडवांस है क्वार्टर के, तो क्वार्टर एक साल में चार क्वार्टर होते हैं, तो वन बाई फोर आपके एडवांस हो जाएंगे। इसकी जगह आप तीन महीने के एडवांस है, ऐसे भी लिख सकते हो three by twelve. Cash balance दिया हुआ है। अब आपके पास फिनिश्ड गुड्स किस पे वैल्यूड होगा? कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड पर। डेटर्स किस पे वैल्यूड होंगे? कॉस्ट ऑफ सेल पर, ट्वेंटी नाइन फोर्टी पर। आ जाइए देखिए, रॉ मटेरियल नाइन लाख का one by twelve, finish goods twenty five eighty पर वैल्यूड हो गया, ये ट्वेंटी फाइव एटी वैल्यू आ गई हमारे पास। डेटर इस पर आएंगे ट्वेंटी नाइन फोर्टी पर, डेटर ट्वेंटी नाइन फोर्टी पर आ गए, कैश दिया हुआ है। सेल प्रमोशन एक लाख बीस हजार का वन बाई फोर, एक क्वार्टर के एडवांस थे या तीन महीने के एडवांस भी आप लिख सकते हो। ये हमारी करंट एसेट्स आ गई। क्रेडिटर मटेरियल के नाइन लाख का टू बाई ट्वेल्व, लेबर एक महीने की आउटस्टैंडिंग, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस एक महीने के, एडमिन एक महीने के। मैन्युफैक्चरिंग और एडमिन में डेप्रिसिएशन जुड़ा हुआ नहीं होना चाहिए क्योंकि आउटस्टैंडिंग प्रीपेड नहीं होता, तो हमने वो जोड़ा ही नहीं था, ठीक है। तो कैश कॉस्ट और भी आसान हो जाता है। तो ए माइनस बी करा, बीस परसेंट प्रोविजन बोला था, WORKING CAPITAL निकल कर आ गई इंक्लूडिंग प्रोविजन। ओके, इसके बाद में हमारे पास कंसेप्ट आता है न्यू कंपनी और एग्जिस्टिंग कंपनी का। देखेगा WORKING CAPITAL एस्टिमेशन एक कंसेप्ट है। एक तो काम हमारा एग्जिस्टिंग चल रहा है, तो एग्जिस्टिंग चलते हुए में क्या होता है, आ, हमारे पास पहले से ओपनिंग स्टॉक होते हैं सब चीजों के, और लास्ट में हमारे पास क्लोजिंग स्टॉक बच जाते हैं। तो हमारी एजम्पशन ये रहती है पूरे के पूरे चैप्टर में कि ओपनिंग और क्लोजिंग स्टॉक हमारे एक बराबर हैं। एक कंसेप्ट आता है, नई कंपनी आपने या नया बिजनेस चालू किया है, तो अगर आपने नई कंपनी या नया बिजनेस स्टार्ट किया है, ऐसी सिचुएशन में हमारे पास ओपनिंग स्टॉक जीरो हो जाते हैं, क्योंकि भाई नया बिजनेस चालू किया है तो कोई ओपनिंग बैलेंस है ही नहीं। तो हमारे पास जैसे मान लीजिए रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड की बात मैं करूं एग्जिस्टिंग कंपनी में, तो ये equals to raw material purchase हो जाएगा। ऐसा क्यों भाई? होगा क्या, रॉ मटेरियल कंज्यूम निकालने के लिए हम क्या लेते हैं, purchase plus opening stock minus closing stock. अब ओपनिंग स्टॉक भी वन लाख है और क्लोजिंग स्टॉक भी वन लाख है, दोनों इक्वल मान के चलते हैं, हमारी एजम्पशन रहती है दोनों इक्वल है, तो फिर कंजम्पशन और परचेज सेम हो गए क्योंकि ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक एक दूसरे से कैंसिल हो जाते हैं। ऐसे ही हमें जितनी यूनिट बेचनी होती हैं हम उतनी ही प्रोड्यूस करते हैं। होता क्या है, यूनिट प्रोड्यूस्ड और यूनिट सोल्ड के अंदर आपके पास opening stock plus production minus closing stock, तो आपके पास सेल आ जाती है। तो opening stock plus production minus closing stock, तो आपके पास सेल आएगी। अब अगर ओपनिंग स्टॉक दस हजार यूनिट का है तो हम मान लेते हैं क्लोजिंग स्टॉक भी दस हजार यूनिट का है, तो ये एक दूसरे से कैंसिल हो जाती हैं, तो प्रोडक्शन और सेल एक दूसरे के बराबर हो जाती है। तो हमारे पास एग्जिस्टिंग कंपनी में ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक होते हैं एक बराबर। लेकिन अगर हम बात करें नई कंपनी की, तो नई कंपनी में raw material consumed equals to raw material purchase plus closing stock minus opening stock की बात करूं तो वो तो है ही नहीं, तो यहां पर अब कंज्यूम्ड और परचेज बदल गए, consumption equals to purchase plus closing stock हो गया। अच्छा, हमारे पास sorry raw material purchase equals to, sorry उल्टा कर दिया मैंने, raw material purchase equals to raw material consumed plus closing stock हो गया। जितना कंज्यूम हुआ प्लस जितना क्लोजिंग स्टॉक है वो आ जाएगा, माइनस ओपनिंग स्टॉक जीरो हो गया। ठीक है, ऐसे ही न्यू कंपनी के अंदर जो आप प्रोड्यूस करेंगे उसमें सोल्ड प्लस क्लोजिंग स्टॉक दोनों आ जाएंगे। आपको जो यूनिट बिकनी है वो भी बनाना पड़ेगा और जो क्लोजिंग स्टॉक में रखनी है वो भी बनाना पड़ेगा। इन दोनों को समझने के लिए हमने एक प्रॉपर चार्ट यहां पर बनाए हुए हैं। पहले हम लोग एग्जिस्टिंग बिजनेस को देख रहे हैं, सेल से देखना शुरू करेंगे, बड़े ध्यान से देखना। मान लो एक लाख यूनिट बेचनी है, ठीक है, ओपनिंग स्टॉक भी फिनिश गुड्स का टेन थाउजेंड है, क्लोजिंग भी टेन थाउजेंड है, तो बनाएंगे कितनी, एक ही लाख बनानी पड़ेगी। तो जितनी बनाई उतनी बेची, क्योंकि ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक बराबर थे। अब ये जो प्रोडक्शन है ये फैक्ट्री से आया होगा। <clears throat> फैक्ट्री के अंदर क्लोजिंग डब्ल्यूआईपी और ओपनिंग डब्ल्यूआईपी एक बराबर है, तो फैक्ट्री में बताइए मटेरियल लेबर ओवरहेड कितने लगे होंगे, वन लाख यूनिट पे ही लगे होंगे। वन लाख यूनिट पे मटेरियल लगा, लेबर लगी, ओवरहेड लगा, वो वन लाख यूनिट बन के तैयार हो गई, उतनी ही बिक गई। ठीक है, इसके बाद में अब हम आते हैं रॉ मटेरियल स्टोर में। तो रॉ मटेरियल स्टोर में आपने खरीदा कितना होगा, ओपनिंग और क्लोजिंग स्टॉक तो एक बराबर है, तो खरीदा कितना होगा, जितना आपका कंज्यूम होगा। तो रॉ मटेरियल की परचेज और कंजम्पशन बराबर हो गई, हमारा प्रोडक्शन और सेल बराबर हो गई, और फैक्ट्री में कितना काम होगा, जितना प्रोडक्शन होना है, सेल कितना होगा, जितना प्रोड्यूस हुआ है, तो सब एक दूसरे के बराबर हो जाते हैं। लेकिन अगर हम न्यू कंपनी की बात करें, न्यू बिजनेस की बात करें, तो यहां पे सिनेरियो अलग है, इसमें ध्यान से देखना। मान लो मुझे एक लाख यूनिट बेचनी है और मेरे को क्लोजिंग स्टॉक दस हजार चाहिए, तो ओपनिंग स्टॉक तो था नहीं, तो मुझे बनानी कितनी पड़ेंगी, एक लाख दस हजार। तो मैं एक लाख दस हजार बनाऊंगा, कौन सी, जो सोल्ड होनी है वो भी बनानी पड़ेंगी, जो क्लोजिंग स्टॉक में रखनी है वो भी बनानी पड़ेंगी। फर्स्ट ईयर में ऐसा होगा मेरे साथ। इसके बाद में अब फैक्ट्री में कितना काम होगा, तो फैक्ट्री में क्लोजिंग डब्ल्यूआईपी पांच हजार यूनिट है, ओपनिंग जीरो था, तो फैक्ट्री के अंदर ये जो पांच हजार डब्ल्यूआईपी की यूनिट है ये भी बनानी पड़ेंगी, और one lakh ten thousand unit जो प्रोड्यूस हुई है वो भी बनानी पड़ेंगी। तो फैक्ट्री के अंदर one lakh ten thousand unit भी बनानी पड़ेंगी और five thousand unit W I P की है वो भी बनानी पड़ेंगी। अब मटेरियल स्टोर्स के अंदर अगर मैं जाता हूं, स्टोर्स में मान लो पंद्रह हजार का क्लोजिंग स्टॉक चाहिए, ओपनिंग तो है नहीं, तो यहां पे मुझे परचेज कितना करना पड़ेगा, परचेज में मेरे को जो कंज्यूम हुआ वो भी खरीदना पड़ेगा और जो क्लोजिंग स्टॉक में रखना है वो भी खरीदना पड़ेगा। तो यहाँ पे डेफिनेशन सारी चीजों की बदलने वाली है। तो नई कंपनी के केस में कितना खरीदेंगे, जो कंज्यूम हुआ है वो भी खरीदेंगे और जो क्लोजिंग स्टॉक रखना है वो भी खरीदेंगे। बात आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगी एक ही क्वेश्चन देखकर, नई कंपनी का केस कैसे रहेगा। और ठीक है, आ जाओ आ जाओ, ये रहा BBQ thirty eight. Aneja limited, a newly formed company, has applied to the commercial bank for the first time for financing its working capital requirement. तो नई कंपनी है जी, मेन बात है ये, newly formed company. The following information is available about the projection for the current year. Current year के लिए बता रहे हैं। Estimated level of activity is one lakh four thousand completed unit of production, इतनी बनाएंगे, plus four thousand units of W I P. तो एक लाख चार हजार यूनिट पूरी बन जाएंगी और चार हजार यूनिट डब्ल्यू आई पी की, इन पर काम होना है इस बार, ठीक है। Raw material eighty rupees per unit है, direct wages thirty rupees per unit है, ओवरहेड एक्सक्लूसिव ऑफ डेप्रिसिएशन साठ रुपए है। इसमें डेप्रिसिएशन को जोड़ के ही नहीं दिखाएगा क्योंकि डेप्रिसिएशन में इसमें कंफ्यूज नहीं करना, नई कंपनी में और कंफ्यूजन के लिए और बाकी चीजें अवेलेबल है। सेलिंग प्राइस दो सौ रुपए आ गया। रॉ मटेरियल का स्टॉक फोर वीक की कंजम्पशन के बराबर रखना है। W I P assume fifty percent completion stage in respect of conversion cost. Conversion cost fifty percent है, but material issued at the start, material शुरू में ही हो गया तो मटेरियल हंड्रेड परसेंट है, ठीक है। फिनिश्ड गुड्स का स्टॉक आठ हजार यूनिट है। अब जरा देखिए, एक लाख चार हजार यूनिट कंप्लीट बनाओगे और चार हजार डब्ल्यू आई पी की होंगी, तो डब्ल्यू आई पी तो डब्ल्यू आई पी में रह जाएंगी सीधी। जो एक लाख चार हजार कंप्लीट होंगी इसमें से eight thousand unit finish goods stock में रह जाएंगी। अब बताइए सोल्ड कितनी होंगी? नाइन्टी सिक्स थाउजेंड यूनिट्स आपकी सोल्ड होने वाली है इस बार। ओके, पिछले क्वेश्चन में ये हिसाब नहीं लगाना पड़ा था, पिछले क्वेश्चन में तो सीधे जितनी भी cost of production, cost of goods sold आ रही थी उनसे मल्टीप्लाई करके चीजें कैलकुलेट हो रही थी, यहां पर ये सोचना पड़ेगा। ओके, सप्लायर हमें फोर वीक का क्रेडिट दे रहे हैं, डेटर को एट वीक का क्रेडिट देना है, वेजेज का वन पॉइंट फाइव वीक का आउटस्टैंडिंग है, कैश बैलेंस ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है, बाकी सब चीजें आसान है। Assume that production is carried on evenly throughout the year and wages and overhead accrue similarly, all sales are on credit basis only. इस पूरी लाइन का कोई सेंस नहीं है, कोई काम नहीं है। First net working capital requirement निकालो, सेकंड एमपीबीएफ टंडन कमेटी से निकालना है फर्स्ट और सेकंड मेथड में, तो अभी एमपीबीएफ का मैं कंसेप्ट बताऊंगा, अभी पहले WORKING CAPITAL निकालेंगे आराम से नई कंपनी की। अब आराम से देखिए, अब हमारे पास जो इंपॉर्टेंट है इसमें वो है इनकम स्टेटमेंट बनाना। अब देखो इनकम स्टेटमेंट की अगर मैं बात करूं तो ये जो एक लाख चार हजार यूनिट कंप्लीट हुई हैं, इस पे मटेरियल अस्सी रुपए, लेबर तीस रुपए और ओवरहेड साठ रुपए लग जाएंगे, ठीक है। और ये जो डब्ल्यू I P में है, इसके अंदर मटेरियल तो हंड्रेड परसेंट यानी पूरा अस्सी रुपए लग जाएगा, लेकिन अगर मैं लेबर और ओवरहेड की बात करूं तो वो लगेंगे fifty percent, conversion cost fifty percent है। तो चार हजार यूनिट पर लेबर तीस रुपए की जगह पंद्रह रुपए और ओवरहेड साठ रुपए की जगह तीस रुपए लगेंगे, आधे आधे लगेंगे, तो फिफ्टी परसेंट हो जाएगा। तो इसको दिखाने के दो तरीके होते हैं, एक होता है चार हजार यूनिट अस्सी रुपए का मटेरियल, चार हजार यूनिट पंद्रह रुपए की लेबर, चार हजार यूनिट तीस रुपए के ओवरहेड, ठीक है। कई लोग क्या करते हैं, यहां पर कर देते हैं fifty percent, fifty percent, material thirty का था और वो लेबर थर्टी की और ओवरहेड सिक्सटी के, तो बात वही हो गई। कई लोग क्या करते हैं, यूनिट्स ही कह देते हैं कि दो हजार यूनिट ले लो और तीस रुपए और साठ रुपए ले लो। कैसे भी करें, आपको इसमें कंफ्यूज नहीं होना, आपको ध्यान रखना है कि जो एक लाख चार हजार यूनिट है उस पर एटी थर्टी सिक्सटी पूरे लगेंगे और जो चार हजार यूनिट है उस पर मटेरियल पूरा, लेबर ओवरहेड आधे आधे लगेंगे, ठीक है। अब इसका इनकम स्टेटमेंट देखिए, Raw material one lakh four thousand unit और डब्ल्यू I P की four thousand unit, one lakh eight thousand unit हो गई, उस पर अस्सी रुपए लग गया, ठीक है जी। Labour one lakh four thousand unit पर तो तीस रुपए और चार हजार यूनिट पर वन बाई टू यानी पंद्रह रुपए हो गई। ऐसे ही overheads one lakh four thousand unit पे तो साठ रुपए और चार हजार यूनिट पर हाफ यानी तीस रुपए हो गए। ये हमारे पास कॉस्ट अप टू फैक्ट्री आ जाएगी कि फैक्ट्री में इतना काम हुआ। अब इसमें से माइनस करेंगे closing W I P. Opening W I P कहां है सर? बेटा नई कंपनी है, नई कंपनी में ओपनिंग डब्ल्यू I P होता ही नहीं है। अच्छा सर, जो पिछले क्वेश्चन थे उसमें ओपनिंग क्लोजिंग डब्ल्यू I P क्यों नहीं लिया था? बेटा जो पिछले क्वेश्चन थे उसमें हम ये एज्यूम करके चलते थे कि ओपनिंग और क्लोजिंग सेम है, ठीक है। अब क्लोजिंग डब्ल्यू I P हमें लेना है, फोर थाउजेंड यूनिट्स हैं, मटेरियल अस्सी रुपए लगा था, लेबर ओवरहेड पंद्रह और तीस रुपए लगे थे, इसकी वैल्यू आ गई फाइव लाख, ये माइनस कर दिया। अब यहां पर चार हजार यूनिट चली गई। कॉस्ट अप टू फैक्ट्री में क्या था, एक लाख चार हजार कंप्लीट और चार हजार डब्ल्यू I P वाली, चार हजार यूनिट क्लोजिंग डब्ल्यू I P में रह गई। अब हमारे पास कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आ गया one lakh four thousand unit का। ये यहां पर गलत लिखा हुआ है, ये वन लाख फोर थाउजेंड है, टाइपिंग एरर है ये, यहां पर ना वन लाख फोर थाउजेंड है ये, ठीक है। इसके बाद में अब क्लोजिंग फिनिश गुड्स निकालना है, तो क्लोजिंग फिनिश गुड बड़ा आसान है, one seven six eighty thousand cost है one lakh four thousand units की, तो एट थाउजेंड यूनिट्स की कितनी होगी चेक करके देख लीजिए। One seven six eighty, one lakh four thousand की, तो एट थाउजेंड की कितनी होगी, थर्टीन लाख सिक्सटी थाउजेंड आ गया। ओके, <clears throat> अब हमारे पास 8000 यूनिट और कम हो गई, 104 में से 8000 कम हो गई, अब बची 96। ये हम बेचेंगे, इसमें प्रॉफिट जोड़ा और दो सौ रुपए से इसको हमने बेचकर दिखा दिया। ये इनकम स्टेटमेंट बन गया। अब हमारे को बनाना है WORKING CAPITAL STATEMENT, वो बिल्कुल सिंपल है। रॉ मटेरियल 4 वीक का था तो eighty six lakh forty thousand four by twelve आ गया। डब्ल्यू आई पी और फिनिश्ड गुड्स आपको निकालने की जरूरत नहीं है, वो आपके इनकम स्टेटमेंट में आ चुके हैं। 5 लाख का डब्ल्यू आई पी और 1360 का फिनिश्ड गुड्स, ठीक है जी। इसके बाद में डेटर्स 8 वीक के हैं तो कॉस्ट उठाइए one crore sixty three lakh twenty thousand, eight by twelve कर दीजिए। कैश बैलेंस दिया हुआ था वो आ गया, करंट एसेट्स हमारे पास आ गई। करंट लायबिलिटीज में आउटस्टैंडिंग लेबर है तो ये लेबर आ गई आपकी, इसे उठाइए, 1.5 वीक की है, ये आ गई। अब इसके बाद में आते हैं क्रेडिटर। यहाँ बच्चा गलती कर सकता है, इस पे मैं स्टार बना देता हूँ, ये एरर एरिया है। क्रेडिटर के लिए हमें चाहिए होती है परचेज, तो बताइए परचेज कैसे आएगी नई कंपनी में, न्यू कंपनी का क्वेश्चन है। तो नई कंपनी के केस में परचेज आएगी raw material consumed plus closing stock, opening stock तो है ही नहीं, तो रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड कितना है eighty six lakh forty thousand plus closing stock कितना है, क्लोजिंग स्टॉक आपको यहां से मिलेगा, ये रहा six lakh sixty four thousand six hundred fifteen. तो आपके पास परचेज आएगी eighty six lakh forty thousand plus six lakh sixty four thousand six one five, nine lakh ninety three lakh ninety three lakh four thousand six hundred fifteen की परचेज आ गई। तो आपके पास में आपको ध्यान रखना है कि नई कंपनी में सबसे पहले इनकम स्टेटमेंट में जितनी यूनिट बनी है और जो क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी में है दोनों को बनाकर चलना है। उसके बाद क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी माइनस होगा, फिर फिनिश गुड्स माइनस होगा, इस तरह से इनकम स्टेटमेंट बनेगा। और आपको ध्यान रखना है WORKING CAPITAL STATEMENT बनाते हुए कि इसमें क्रेडिटर में आपको जो रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड हुआ था उसमें परचेज वाली अमाउंट को भी ऐड करना है, क्लोजिंग स्टॉक वाली अमाउंट को भी ऐड करना है परचेज तक पहुंचने के लिए। तो जितना भी कंज्यूम्ड है उसमें क्लोजिंग स्टॉक जोड़ दीजिए, परचेज आ जाएगी। अब ये जो परचेज आपके पास आई four by fifty two, four week का क्रेडिट था, ये आपके पास क्रेडिटर निकल जाएंगे। इसी में सबसे ज्यादा गलती होती है। बस टोटल 1 और 2 आ गए, ए माइनस बी करिए, आपके पास WORKING CAPITAL आ गई। टंडन कमेटी की बात अभी हम बाद में करेंगे। ओके, BBQ 39 RTP में 3 बार आ चुका है। स्टडी मॉड्यूल का क्वेश्चन है, किसी भी दिन एग्जाम में आएगा। क्वेश्चन बहुत सिंपल है, स्टडी मैट और आरटीपी में थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड किया हुआ है, हमने बहुत सिंपल तरीके से इसको बनाया हुआ है, नंबर पूरे मिलेंगे।
देखिएगा, PQ limited newly commencing business in 2023। Okay, नया बिजनेस है जी, नई कंपनी का क्वेश्चन हो गया। Has the under mention project P and L, sale they the 210, COGS दे दिया 153। ये जो सीओजीएस दिया है इसके बारे में यहां नीचे बताया कि सीओजीएस आया कैसे 153, कोई बात नहीं। उसके बाद में ग्रॉस प्रॉफिट आ गया, उसमें से एडमिन सेलिंग माइनस कर दिए और आपके पास में प्रॉफिट बिफोर टैक्स आ गया, प्रोविजन फॉर टैक्स बना लिया, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आ गया। तो इन्होंने सीधा स्टेटमेंट नहीं दिया, पर उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। यहां पर दे दिया material 84,000, wages and manufacturing expense 62,500, depreciation 23,500, cost of finished goods produce 170, stock of finished goods इसमें से माइनस करा 17,000 और आपके पास 153 का सीओजीएस दे दिया। ठीक है, ये क्वेश्चन है स्टडी मैट के अंदर कैश कॉस्ट बेसिस पर। तो सबसे पहली चीज तो ये जो डेप्रीशिएशन है, हम जब इनकम स्टेटमेंट बनाएंगे तो इसको हटा देंगे। ठीक है जी, एक पॉइंट तो इसमें ये है। तो हम मटेरियल लेंगे, वेजेज एंड मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस लेंगे और उसके बाद में क्लोजिंग फिनिश गुड्स माइनस हो जाएगा, एडमिन और सेलिंग जुड़ जाएंगे, बात खत्म। ठीक है, दूसरी चीज इस क्वेश्चन के अंदर ये जो डिटेल दी है नीचे कहानी बताई, वो बड़ी बच्चे को कंफ्यूज करती है। The figures given above relates only to finish goods and not to WIP. अब मुझे बताइए नई कंपनी के केस में किस किस चीज का इनकम स्टेटमेंट में आना जरूरी है? तो नई कंपनी के केस में फिनिश्ड गुड्स के लिए जो खर्चा आ रहा है वो भी आएगा और डब्ल्यूआईपी भी आना चाहिए। इन्होंने डब्ल्यूआईपी छोड़ दिया, तो अब ये आपसे चाहते हैं कि आप इसमें डब्ल्यूआईपी ऐड करके फिर से इनकम स्टेटमेंट बनाएं। बना देंगे जी, हमें क्या दिक्कत है। Goods equal to 15%, goods equals to 15% of the year's production in terms of physical unit will be in process. तो हमारे पास जो डब्ल्यूआईपी है, जितना आपने यूनिट पूरे साल में बनाई है वो उसका 15% है और कहा है यूनिट के टर्म में। ठीक है, तो यानी अगर हमने 100 यूनिट फिनिश गुड्स की बनाई है तो 15 यूनिट डब्ल्यूआईपी की है। ओके, मैं यहां पे लिख भी देता हूं, 100 यूनिट फिनिश गुड्स की है तो 15 यूनिट डब्ल्यूआईपी की है। ओके, कह रहे हैं आगे will be in process on the average requiring full material, जिसमें मटेरियल पूरा लग चुका है, but only 40% of the other expense. तो देखिए फिनिश्ड गुड्स में तो मटेरियल, लेबर, ओवरहेड सब कुछ 100% लगा होता है, लेकिन कह रहे हैं जो 15 यूनिट डब्ल्यूआईपी की हैं उसमें मटेरियल तो पूरा लगा है लेकिन लेबर ओवरहेड 40% लगे। अच्छा, अगर ये लेबर ओवरहेड 40% नहीं बोलते तो हम 50% मानते। हमारी जो अपनी एजम्पशन होती है वो होती है मटेरियल 100, लेबर ओवरहेड 50। इन्होंने खुद बता दिया जी लेबर ओवरहेड 40% है। ओके जी, The company believes in keeping material equal to two month, material का स्टॉक दो महीने का रहेगा। All expenses will be paid one month in advance, सारे एक्सपेंस एक महीने के प्रीपेड रहेंगे। Supplier of material extend 1.5 month credit, तो क्रेडिटर हमें डेढ़ महीने का उधार देगा। Sales will be 20% for cash, rest for two month credit, तो हमारी जो क्रेडिट सेल है वो 80% है और दो महीने के उधार पर है। 70% ऑफ इनकम टैक्स, ये इसको आगे बाद में पढ़ते हैं, पहले इनकम स्टेटमेंट बनाते हैं। आ जाइए, अब जरा देखिए इनकम स्टेटमेंट कितना सिंपल है। इसके इनकम स्टेटमेंट में बच्चे कंफ्यूज होते हैं। देखिए सबसे पहले मटेरियल, देखो फिनिश्ड गुड्स का मटेरियल कितना है, 84,000, ठीक है जी, 84,000 हो गया फिनिश गुड्स का। मुझे इसमें डब्ल्यू I P का भी जोड़ना है, तो बताइए अगर 100 यूनिट फिनिश गुड्स की हैं तो डब्ल्यू I P की 15 यूनिट है, क्या सीधे 15% जोड़ दूं तो आ जाएगा? भाई 84,000 है 100 यूनिट का, तो 15 यूनिट का कितना होगा, 84 डिवाइड बाई 100 मल्टीप्लाई 15, बारह हजार छह सौ रुपये का डब्ल्यू I P का होगा। तो मैं सीधे 15% अगर इसमें जोड़ दूं तो चलेगा। 15% का मतलब हो गया बारह हजार छह सौ, यहाँ पे शॉर्ट में लिख भी देता हूँ। तो 84,000 प्लस 15% 96,600 हो गया जी। 84,000 प्लस 15% डब्ल्यू I P वाला, ठीक है। अब जी आ जाओ, दूसरा खर्चा है wages and manufacturing expense. Wages and manufacturing expense वो कितने रुपए लगे हैं जी, 62,500 लगे हैं फिनिश गुड्स के। लो जी 62,500 मैंने फिनिश गुड्स के लिख लिए। अब मुझे डब्ल्यू I P के चाहिए, उसमें केस है कि वो 40% लगे हैं। तो देखिए कैसे कर सकता हूं, 62,500 15% डब्ल्यू I P है जो 40% लगा है, कि सर इसको तोड़ दो, तोड़ देता हूं, ठीक है। 62,500 है 100 यूनिट का, तो 15 यूनिट का कितना होगा, पहले ही निकाल लेते हैं। 62,500 100 यूनिट का, तो 15 यूनिट का कितना होगा, 9375 होगा। लेकिन डब्ल्यू I P में सिर्फ इसका 40% हिस्सा लगा है, 9375 का 40% 3750, तो 3750 जोड़ना है इसमें डब्ल्यू I P के लिए। और कैसे कर सकते हैं इसको, 62,500 का 15% आ जाएगा पहले डब्ल्यू I P, लगा है सिर्फ 40%। अगर आप इसको देखेंगे तो ये 3750 की वैल्यू आ जाएगी। तो 62,500 प्लस 3750 66,250 आ गया। ओके जी, इसके बाद में दिया हुआ है डेप्रीशिएशन, जो हमें जोड़ना ही नहीं है, ठीक है जी। ये लो जी आ गया, ये आ गई cost up to factory, factory तक का खर्चा कितना है, 96,600 प्लस 66,250, 162,850 हो गया। अब इसमें से माइनस करेंगे closing W I P. Closing W I P में कुछ नहीं लेना, जो आपने इसके मटेरियल के जोड़े थे और जो आपने लेबर ओवरहेड के जोड़े थे वो माइनस करने हैं। तो बारह छः सौ और थ्री सेवन फाइव जीरो जो डब्ल्यू I P वाले जोड़े थे वही डब्ल्यू I P की वैल्यूएशन है।
Sixteen thousand three fifty. Okay, अब ये आ गया हमारे पास cost of production, one six two eight five zero minus sixteen three fifty, one four six five hundred. हमने डेप्रीशिएशन क्यों नहीं लिया? कैश कॉस्ट पे बनाना है, क्वेश्चन ने बोला था कैश कॉस्ट बेसिस पर। ओके, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में से अब माइनस करेंगे फिनिश्ड गुड्स का स्टॉक। फिनिश्ड गुड्स का स्टॉक यहां पर दिया हुआ है दस परसेंट है प्रोड्यूस्ड का, तो सीधा सीधा दस परसेंट आ जाएगा one four six five zero, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। सिर्फ डब्ल्यू आई पी निकालने वाली बात थी, ये आ गया C O G S one four six five hundred minus one four six five zero, one three one eight five zero. अब इसमें एडमिन सेलिंग जोड़िए, ये एडमिन और सेलिंग दिए हुए हैं फोर्टीन और थर्टीन, फिर इनकम टैक्स है, इनकम टैक्स खर्चा नहीं होता जो कॉस्ट में आए, तो फोर्टीन और थर्टीन आ गए, और ये आ जाएगी cash cost of sale, cash cost of sales, इसी तक पहुंचना होता है कैश कॉस्ट में, क्योंकि कैश कॉस्ट प्रॉफिट और डेप्रिसिएशन को कंसीडर नहीं करती। One five eight eight five zero, तो ये इनकम स्टेटमेंट इसका बनता है। इसमें बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं। यहां पर हमने इसका इनकम स्टेटमेंट बनाया हुआ है, यहां पर सेम ऐसे ही बनाया हुआ है, पर समझा समझा के मैंने लिखवा दिया। अब हमें निकालना है रॉ मटेरियल, तो जितना कंज्यूम्ड है उसका निकाल लो भैया two by twelve. W I P आपने अभी यहां पर निकाला था sixteen three fifty, finish goods है फोर्टीन सिक्स फिफ्टी, ये दोनों आ जाएंगे as it is sixteen three fifty, fourteen six fifty. Debtors जितनी भी कॉस्ट ऑफ सेल है उसका एटी परसेंट क्रेडिटर पर, क्रेडिट पर है, टू बाई ट्वेल्व लेना है, तो ये हमारे पास आ गई कॉस्ट ऑफ सेल, इसका एटी परसेंट क्रेडिट पर है, टू बाई ट्वेल्व, ये भी आ गया। अब जितने भी खर्चे हैं सब वन मंथ एडवांस है, तो वेजेज, एडमिन, सेलिंग सब वन वन मंथ एडवांस आ गए आपके पास, ठीक है। कैश बैलेंस एट थाउजेंड है, अभी टैक्स को छोड़ा हुआ है मैंने। अब आ जाते हैं क्रेडिटर्स पर। क्रेडिटर थे वन पॉइंट फाइव मंथ के, तो आपको क्या क्या जोड़ना होगा क्रेडिटर के लिए? ये वाला मटेरियल जो कंज्यूम्ड हुआ वो, प्लस जो हमारे पास क्लोजिंग स्टॉक में रखा है वो, इन दोनों को जोड़ के परचेज निकालनी होगी। तो क्रेडिटर के अंदर raw material consumed plus closing stock जोड़ा, उसका डेढ़ महीने का निकाल दिया, ठीक है जी। अब इसके अंदर लास्ट पॉइंट है प्रोविजन फॉर टैक्स वाला, आ जाइए वो दिखाता हूं मैं आपको। क्वेश्चन के अंदर दिया हुआ है प्रोविजन फॉर टैक्स दस हजार रुपया, ठीक है। अब कह रहे हैं seventy percent of the income tax will be paid in advance, तो सत्तर परसेंट तो पे हो गया दस हजार में से, तो प्रोविजन कितना बचा तीस परसेंट। तो यहां पर प्रोविजन फॉर टैक्स दस हजार का तीस परसेंट तीन हजार बचा, क्योंकि सत्तर परसेंट यानी सात हजार तो पे हो जाएगा, तो प्रोविजन सिर्फ तीन हजार का बचा। ओके, आगे कह रहे हैं seventy percent of the income tax will be paid पेड तक होता बात खत्म हो जाती कि seventy percent of the income tax paid. अगर पेड हो गया इसका मतलब हो गया कि दस हजार में सात हजार तो पे हो गए। अब आगे कह रहे हैं paid in advance in quarterly instalment. तो क्वार्टरली इंस्टॉलमेंट एडवांस कैसे चलती हैं? जैसे आपके पास अप्रैल मई जून क्वार्टर वन है, उसका आपने एडवांस दे दिया तो वो एक क्वार्टर में एडवांस रहेगा। जैसे ही दूसरा क्वार्टर चालू होगा वो एडवांस खत्म हो गया आपका, फिर दूसरे क्वार्टर का एडवांस चलता रहेगा, दूसरा क्वार्टर खत्म होते ही वो भी आपका सेट ऑफ हो गया, फिर तीसरे क्वार्टर का एडवांस, यानी एक क्वार्टर आपका एडवांस चलेगा। तो आपने इनकम टैक्स सात हजार पे किया है, क्वार्टरली एडवांस चल रहा है, तो एक क्वार्टर का वन बाई फोर या थ्री बाई ट्वेल्व कर सकते हैं। एक क्वार्टर का पैसा आपका अभी भी एडवांस चल रहा होगा। एडवांस टैक्स में हमेशा एक क्वार्टर का पैसा एडवांस चलता रहता है। तो हमारे पास advance tax one seven five zero assets के अंदर आ जाएगा। बस ए माइनस बी करिए, इसके बाद में प्रोविजन दस परसेंट बोला है जोड़िए और WORKING CAPITAL आ जाएगी आपके पास। ओके, अब मेरे को बताना है आपको एक एमपीबीएफ का कंसेप्ट आ जाइए। हाँ जी, एक कंसेप्ट होता है मैक्सिमम परमिसेबल बैंक फाइनेंस का, मिस्टर पी एल टंडन ने निकाला था ये। इन्होंने एक टंडन कमेटी बनाई थी जो आरबीआई ने इनको बोली थी नाइनटीन सेवेंटी फोर में। तो इन्होंने बताया था कि WORKING CAPITAL में हम मैक्सिमम कितना पैसा एडवांस दे सकते हैं। तो इसके अंदर इन्होंने तीन मेथड बनाए थे। आ, मैं यहां पर लिख रहा हूं मेथड वन, कितना पैसा एडवांस दे सकते हैं MPBF, maximum permissible bank finance. ठीक है, तो बोले आप सेवेंटी फाइव परसेंट दे सकते हो सीए माइनस सीएल के नेट बैलेंस का। ओके, दूसरा मेथड इन्होंने बोला कि सेवेंटी फाइव परसेंट सीए का दे सकते हो, माइनस सीएल अलग से माइनस होगा, यानी पहले ऊपर दोनों ब्रैकेट में उनका नेट बैलेंस, अब यहां पर इसका सेवेंटी फाइव परसेंट है, सीएल पूरा माइनस होगा। तीसरा इन्होंने बोला सेवेंटी फाइव परसेंट आप दे सकते हो करंट एसेट्स का, excluding core current assets, minus CL पूरा पूरा आएगा इस तरीके से। अब क्वेश्चन एग्जाम में आता कैसे है इसका, पांच नंबर का क्वेश्चन इसका मैक्सिमम बनता है, अभी लास्ट टू लास्ट अटेम्प्ट में भी आया था और बड़ा सिंपल सा रहता है। इसके अंदर आपको जैसे करंट एसेट्स दे दी कि करंट एसेट्स हैं दस लाख, इसमें बोल दिया twenty percent core current assets हैं। ओके, करंट लायबिलिटीज आपको दे दी दो लाख रुपए हैं। ठीक है, अब इन्होंने कहा कि भी तीनों मेथड से निकालो। तो पहला मेथड कहता है करंट एसेट और करंट लायबिलिटीज के नेट बैलेंस का सेवेंटी फाइव परसेंट दे दो। तो सेवेंटी फाइव परसेंट दस लाख माइनस दो लाख, आठ लाख का सेवेंटी फाइव परसेंट छह लाख रुपए का आपको उधार मिल जाएगा, क्रेडिट मिल जाएगा, ठीक है। दूसरे में बोला कि सेवेंटी फाइव परसेंट दस लाख रुपए का लो और दो लाख रुपए सीधे माइनस करो, तो साढ़े सात लाख रुपए और दो लाख उसमें से गए, फाइव पॉइंट फाइव लाख आ गया इसके अंदर। तीसरे केस में बोले सेवेंटी फाइव परसेंट दो एक्सक्लूडिंग कोर करंट एसेट, तो तीसरे वाले में सेवेंटी फाइव परसेंट आएगा, टेन लाख में से twenty percent core current asset है, तो अदर देन कोर करंट हुई आठ लाख रुपए, तो जो आठ लाख रुपए की करंट एसेट है उसी का सेवेंटी फाइव परसेंट देंगे और दो लाख उसमें से माइनस करेंगे, तो चार लाख रुपए आ गया। तो जो पहला मेथड है उसमें सबसे ज्यादा क्रेडिट मिलता है, दूसरे में उससे कम, तीसरे में उससे भी कम। तो मेथड बड़ा सिंपल है। पहला मेथड कहता है सी ए माइनस सी एल के नेट बैलेंस का सेवेंटी फाइव, दूसरा कहता है करंट एसेट का सेवेंटी फाइव देंगे माइनस सी एल पूरा कर देंगे, तीसरा कहता है सी ए का सेवेंटी फाइव परसेंट देंगे कोर करंट एसेट हटाने के बाद और माइनस सी एल कर देंगे। इसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये रहता है कि आपके पास जो करंट लाइबिलिटीज हैं वो excluding short term bank finance होनी चाहिए, उसमें बैंक फाइनेंस इंक्लूड नहीं होना चाहिए शॉर्ट टर्म वाला। तो अगर short term bank finance current liabilities में है तो उसको हटा देना चाहिए। जैसे मान लीजिए यहां पर दो लाख रुपए की करंट लाइबिलिटीज हैं including fifty thousand short term loan, तो आप सिर्फ वन पॉइंट फाइव लाख की ही करंट लाइबिलिटीज लेंगे। तो ये कई बार फाइव मार्क्स में आ जाता है, लास्ट टू लास्ट अटेम्प्ट में आ चुका है, तो आगे भी हो सकता है कि कभी पूछा जाए। हमने तब भी करवाया था, हम अब भी करवा रहे हैं, हम हमेशा करवाते रहेंगे, ये आता रहेगा जाता रहेगा। हाँ जी, हमारे पास क्वेश्चन था BBQ थर्टी एट, उसमें पूछा था मैक्सिमम परमिसेबल बैंक फाइनेंस बताओ फर्स्ट एंड सेकंड मेथड में, ठीक है। तो इसमें हमारे पास करंट एसेट और करंट लाइबिलिटीज निकली हुई हैं। देखिए पहले मेथड में हम क्या करेंगे, सीए और सीएल का माइनस करके जो नेट बैलेंस आया है ये आगे 75 percent current asset minus current liability, ये जो सीए और सीएल का माइनस करके नेट बैलेंस आया है इसका पिछहत्तर परसेंट दे देंगे। तो 75 percent CA minus CL का हमने यहां पर दिया हुआ है। इसमें ये टोटल गलत है मेरे ख्याल से, four six nine five nine nine zero multiply seventy five percent thirty five, हाँ ये ये गलत लिखी है अमाउंट, ये अमाउंट यहाँ पर आएगी four two five two nine one three, four two five two nine one three का seventy five percent three one eight nine, हाँ ठीक है, ये वाली अमाउंट आएगी यहाँ पर, वो फिगर कुछ गलत लग गई होगी, ये वाली अमाउंट, ठीक है। दूसरा मेथड कहता है कि आप इसका सेवेंटी फाइव परसेंट दे दो और उसमें से आठ लाख रुपए के सीएल पूरा पूरा माइनस कर दो, तो सेवेंटी फाइव परसेंट इसका दिया, आठ लाख रुपए पूरे पूरे माइनस कर दिए, इतना आ गया। इसी क्वेश्चन में कह देता कि कोर करंट एसेट ट्वेंटी परसेंट है, तो ट्वेंटी परसेंट उसमें से हटाकर करंट एसेट्स में से फिर सेवेंटी फाइव देते और फिर करंट लाइबिलिटीज को माइनस करते। ओके, एक बड़ा फेमस क्वेश्चन है BBQ फोर्टी, दो बार एग्जाम में आ चुका है, चार बार आरटीपी में।
देखिएगा, the management of trucks company limited is planning to expand its business and consult you to prepare an estimated working capital statement. The records of the company reveal the following annual information. The records of the company reveal the following annual information. Sales, यहां पर दो तरीके की सेल देता है, बस क्वेश्चन इसी बात पे टिका हुआ है। Domestic sale one month credit अट्ठारह lakh, export sale three month credit आठ लाख दस हजार रुपए, और कहता है कि जो एक्सपोर्ट सेल प्राइस है वो डोमेस्टिक से टेन परसेंट कम है। डोमेस्टिक का मतलब होता है इंडिया के इंडिया में, एक्सपोर्ट का मतलब इंडिया के बाहर बेच रहे हो। तो जो इंडिया में बेच रहे हो उसका वन मंथ का क्रेडिट है, इंडिया के बाहर तीन महीने का क्रेडिट है, और इंडिया के बाहर जो बेच रहे हो वो दस परसेंट कम प्राइस पे बेच रहे हो आप। ठीक है जी, ये दोनों की सेल दे दी। इसके बाद में बस यही मेन पॉइंट है कि इनकी कॉस्ट कैसे बटेगी वो आपको सिखाना है मुझे। मटेरियल आ गया जी, लेबर आ गई, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस आ गए, एडमिन एक्सपेंस आ गए, सेल प्रमोशन एक्सपेंस आ गए, फिर इनकम टैक्स आ गया। इनकम टैक्स इनकम स्टेटमेंट में नजर नहीं आएगा। इसके बाद इन्होंने बताया सप्लायर टू मंथ का क्रेडिट दे रहा है, आउटस्टैंडिंग वेजेज हाफ मंथ है, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस वन मंथ के आउटस्टैंडिंग रहेंगे, एडमिन वन मंथ के रहेंगे, और सेल प्रमोशन क्वार्टरली एडवांस रहेगा। तो सबसे पहले इसका इनकम स्टेटमेंट बनाना है। तो मटेरियल, लेबर, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस, इसके बाद में आपके एडमिन और सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस। ये देखिएगा क्वेश्चन में एक मिनट लाइन आगे बढ़ाता हूं। Rate of gross profit twenty percent है, ट्वेंटी परसेंट जीपी रेशो है। Ignore W I P and depreciation. अगर आप डब्ल्यू आई पी और डेप्रिसिएशन को इग्नोर करवा रहे हैं, इसका मतलब ये कैश कॉस्ट का क्वेश्चन है, ये कैश कॉस्ट का क्वेश्चन हो गया। अगर आपने डेप्रिसिएशन इग्नोर करना है तो कैश कॉस्ट हो गया। तो यहां पर ये कैश कॉस्ट का क्वेश्चन है, तो यहां पर रेट ऑफ जीपी किसी काम का हमारे नहीं है। कैश कॉस्ट में रेट ऑफ जीपी सिर्फ आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया जाता है। अब हम सिंपली मटेरियल यूज को उठाएंगे इनकम स्टेटमेंट में। Material use, wages, manufacturing expense cash में दिए हुए थे, एडमिन कैश में दिए हुए थे, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन को जोड़ेंगे, कॉस्ट ऑफ सेल आ जाएगी। यहां पर इस क्वेश्चन में जो एडमिन एक्सपेंस लिए गए हैं वो रिलेटेड टू प्रोडक्शन लिए हैं आईसीआई ने। तो एक क्वेश्चन तो ये है जिसमें रिलेटेड टू प्रोडक्शन लिए हैं, और एक 41 है जिसमें रिलेटेड टू प्रोडक्शन लिए हैं। दोनों बैक टू बैक आपको दिखाऊंगा मैं, ठीक है। तो अगर आप रिलेटेड टू प्रोडक्शन नहीं लेना चाहते तो ये जो एडमिन एक्सपेंस है ये सीओजीएस के बाद में आ जाते और कोई फर्क क्वेश्चन में नहीं पड़ता। तो ठीक है, हम ध्यान रखेंगे कि भाई एक्सपोर्ट सेल वाला जो क्वेश्चन है, डोमेस्टिक और एक्सपोर्ट सेल वाला, उसमें एडमिन को हम रिलेटेड टू प्रोडक्शन मान लें तो प्रोबेबिलिटी नंबर मिलने की ज्यादा रहेगी। वैसे तो एजम्पशन के हिसाब से आप जैसे करके आओगे आपको नंबर मिल ही जाएंगे, ठीक है।
The company keeps, हमारा इनकम स्टेटमेंट ये बनकर तैयार हो चुका है, ठीक है। The company keep, अब वन बाई वन चीजें आपको दिखा रहा हूं, आ जाओ सीधे दिखाना चालू करता हूं। एक एक आइटम इसका उठा के चालू करते हैं जो जो दिख रहा है। डेटर्स को छोड़ दो बस, उसके अलावा की सारी चीजें देखते हैं। मटेरियल के लिए दो महीने का उधार है, सिक्स सेवेंटी फाइव का टू बाई ट्वेल्व कर दो, क्रेडिटर सिक्स सेवेंटी फाइव का टू बाई ट्वेल्व आ गया जी। Lag in payment wages half month, तो वेजेज को हाफ मंथ का आउटस्टैंडिंग कर दो, लेबर हाफ मंथ की आउटस्टैंडिंग हो गई। इसके बाद में कह रहे हैं lag in payment of manufacturing expense one month, manufacturing expense का वन बाई ट्वेल्व आउटस्टैंडिंग कर दो, ये आ गया जी वन बाई ट्वेल्व। इसके बाद में admin expense one month lag in payment है, तो एडमिन को वन मंथ का आउटस्टैंडिंग कर दो। इसके बाद में sale promotion expense quarterly advance है, तो जितनी भी पेमेंट है उसका वन बाई फोर एडवांस कर दो, एक क्वार्टर का एडवांस आ जाएगा, तो prepaid sale one by four, one quarter का एडवांस आ गया। आप थ्री बाई ट्वेल्व भी कर सकते हो। Income tax payable in four installments out of which one falls in next year, तो इनकम टैक्स चार इंस्टॉलमेंट में देना है, एक इंस्टॉलमेंट अगले साल आने वाली है, तो इस क्वार्टर, इस पूरे फाइनेंशियल ईयर के खत्म होने के बाद आएगी, तो उसका प्रोविजन बनाना पड़ेगा। तो प्रोविजन फॉर इनकम टैक्स आ जाएगा 168 का वन बाई फोर, ये अभी आउटस्टैंडिंग हो गई एक तरीके से, तो प्रोविजन फॉर टैक्स आ गया, ठीक है जी, ये भी आ गया। इसके बाद में क्वेश्चन ने ये टैक्स, ये रेट ऑफ जीपी दिया था, W I P ignore डेप, इससे कोई लेन देन नहीं। आगे बढ़ते हैं। The company की one month stock of raw material and finished goods, तो भैया raw material one by twelve आ गया, finished goods one by twelve आ गया। And believes in keeping two lakh fifty thousand available to it including the overdraft limit of seventy five thousand not yet utilise by the company. फिर से देखिएगा, हम चाहते हैं कि हमारे पास टू लाख फिफ्टी थाउजेंड हो including overdraft limit seventy five thousand जिसे अभी तक यूटिलाइज नहीं किया है। तो आप चाहते हो आपके पास ढाई लाख रुपए होने चाहिए, ठीक है। इसमें एक ओवरड्राफ्ट की सेवेंटी फाइव थाउजेंड की लिमिट भी आप यूज कर सकते हो, तो आपको कभी जरूरत पड़ेगी तो आप ओवरड्राफ्ट भी विड्रॉ कर सकते हो, लेकिन आपके पास अवेलेबल कैश ढाई लाख रहना चाहिए। कह रहे हैं हमने अभी तक ओवरड्राफ्ट की लिमिट को यूज नहीं किया है, ठीक है। तो आपके पास क्या होगा, कैश में ढाई लाख रुपए इंक्लूडिंग ओवरड्राफ्ट लिमिट है, ओवरड्राफ्ट को भी यूज नहीं किया, तो आपके पास कैश कितना होगा, one lakh seventy five thousand. और ओवरड्राफ्ट कितना आएगा, ओवरड्राफ्ट आएगा लाइबिलिटीज में, कैश आएगा करंट एसेट्स में, ओवरड्राफ्ट कितना आएगा, जीरो। अच्छा, क्वेश्चन कहे कि हमने ओवरड्राफ्ट में से पचास हजार इस्तेमाल कर लिए, तो ओवरड्राफ्ट में आ जाएंगे पचास हजार और यहां कैश में पचास हजार बढ़ जाएंगे। अच्छा, क्वेश्चन बोले मैंने पिछहत्तर हजार का ओडी पूरा यूज कर रखा है, तो यहाँ पूरे पिछहत्तर आ जाएंगे और ओडी में भी पिछहत्तर पूरे नजर आ जाएंगे। अभी क्वेश्चन कह रहा है हमने ओवरड्राफ्ट का इस्तेमाल नहीं किया, इसका मतलब आपने ओवरड्राफ्ट से अभी कुछ भी नहीं निकाला। जिस दिन यहां से पिछहत्तर हजार निकालोगे वहीं कैश में पिछहत्तर हजार रुपए आपके और जुड़ जाएंगे। टोटल ढाई लाख रुपए हमें चाहिए। एंट्री क्या होगी, cash account debit to overdraft, तो ओवरड्राफ्ट लाइबिलिटीज में आ जाएगा और cash account debit side asset side में बढ़ जाएगा। तो हमें टू लाख फिफ्टी थाउजेंड चाहिए इंक्लूडिंग ओवरड्राफ्ट। ओवरड्राफ्ट अभी इस्तेमाल किया नहीं है, तो हमारा कैश बैलेंस आ गया वन सेवेंटी फाइव और करंट लाइबिलिटीज में ओवरड्राफ्ट कहीं भी नजर नहीं आ रहा क्योंकि ओवरड्राफ्ट अभी जीरो बैलेंस है। ओके, इसके बाद में कह रहे हैं the management is also of the opinion to take ten percent margin of contingency और कैश बैलेंस हमारे पास हो गया, ठीक है। हमारे पास टेन परसेंट लास्ट में कंटीजेंसी जोड़ देंगे, यहां पर आ जाएगा। अब हमारे पास सिर्फ एक चीज बची है, वो है डेटर्स। वही मेरे को सिखाने हैं आपको। देखिए इन्होंने क्या कहा, डेटर्स लिए जाते हैं हमारे पास कॉस्ट पर। ये सेल दी हुई है दोनों की, एक डेटर की सेल है अट्ठारह लाख और एक डेटर की सेल है आठ लाख दस हजार, ठीक है। और ये हैं हमारे डोमेस्टिक डेटर जिन्हें हम वन मंथ का उधार देते हैं। ये एक्सपोर्ट वाले डेटर हैं जिन्हें हम थ्री मंथ का उधार देते हैं और इनका प्राइस नाइन्टी परसेंट है, टेन परसेंट ही कम पर बेचते हैं सामान, ठीक है। अब हमें जो डेटर्स लेने होते हैं ये बेसिकली इनकी एक्चुअल सेल वैल्यू है अट्ठारह लाख और आठ लाख दस हजार। तो अगर आप डेटर्स को सेल पे लेते हो तो अट्ठारह लाख का वन बाई ट्वेल्व और एट पॉइंट वन लाख का थ्री बाई ट्वेल्व। लेकिन अगर आपको इन डेटर्स को लेना है कॉस्ट पर कि इनकी कॉस्ट कितनी है, तो पहले आपको इनकी कॉस्ट निकालनी पड़ेगी। अब कॉस्ट निकालने के लिए आपको ये मैचिंग कंसेप्ट के अंदर नहीं आ रहे। एक सामान अगर सौ रुपए में बिक रहा है तो यहां पर एक यूनिट नब्बे रुपए में बिक रही है, तो आपको पहले इनको एक ही लेवल पे लाना पड़ेगा। तो या तो अट्ठारह लाख रुपए को दस परसेंट प्राइस कम करो, तो अट्ठारह लाख रुपए का अगर आपने दस परसेंट कम कर दिया तो आपका हो जाएगा सिक्सटीन पॉइंट टू लाख। तो ये हो जाएगा कि डोमेस्टिक सेल एक्सपोर्ट सेल वाली प्राइस पे सिक्सटीन पॉइंट टू लाख की है और ये एट पॉइंट वन लाख का है। आप देखेंगे टू इस टू वन का रेशो हो गया। मैचिंग कंसेप्ट क्यों कर रहे हैं? क्योंकि ये बिकता है नब्बे रुपए पे और ये बिक रहा है सौ रुपए पे, तो सेल प्राइस दोनों का मैच नहीं हो रहा। तो हमें पहले दोनों का सेल प्राइस मैच करना पड़ेगा, तभी हम इनके बीच में किसी खर्चे को डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। जब आपको कोई खर्चा अपोर्शन करना होता है दो चीजों के बीच में, तो वो दोनों चीजें सेम प्लेटफॉर्म पर होनी चाहिए, अदरवाइज हम अपोर्शन नहीं कर सकते। जैसे मान लीजिए एक चीज है किलोग्राम में और एक चीज है ग्राम में, तो किलोग्राम और ग्राम के बीच में मैं किसी चीज को डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर सकता। या तो दोनों को किलोग्राम बनाना पड़ेगा या तो दोनों को ग्राम में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ओके, तो एक तो है इसको दस परसेंट कम कर दो, दूसरा है कि एट लाख टेन थाउजेंड को आप ये सोचो कि डोमेस्टिक मार्केट में कितने का बिकता, तो एट पॉइंट वन लाख का बिका है नाइन्टी परसेंट के प्राइस पर, तो यहाँ पे बिकता नाइन लाख का। तो डोमेस्टिक अट्ठारह लाख का और एक्सपोर्ट वाला नाइन लाख का हो गया, तो एटीन लाख और nine lakh, two is to one का रेशो फिर से हो गया। ठीक है, तो हमें इसमें क्या करना पड़ेगा, पहले ये जो कॉस्ट है, जो सेल प्राइस है, उसे मैच करवाना पड़ेगा। तो यहाँ पर हमारे पास सबसे पहले एक्सपोर्ट सेल एट लाख टेन थाउजेंड है, हमने उसे डोमेस्टिक सेल के बराबर करा, तो अगर डोमेस्टिक मार्केट प्राइस से चले तो नाइन लाख का होता है ये, और डोमेस्टिक सेल आपके पास अट्ठारह लाख है, तो डोमेस्टिक सेल अट्ठारह लाख और आपके पास में नाइन लाख की हो गई एक्सपोर्ट सेल। टोटल सेल सत्ताईस लाख रुपए की हमारे पास अब निकल कर आ रही है एक मैचिंग कंसेप्ट पर लेकर। आप इसको चाहें तो इसे एट टेन रहने दें और अट्ठारह लाख वाले को टेन परसेंट कम कर सकते हैं, बस दोनों को सेम प्लेटफॉर्म पे लाना होगा। ठीक है जी, तो हमारे पास ट्वेंटी सेवन लाख दोनों की सेल आ गई। अब हमारे पास जो इनकम स्टेटमेंट है उस पर जाइए। <clears throat> हमारे पास जो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड होता है, जिसमें मटेरियल, वेजेज, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस और एडमिन यहाँ पे ले लिए रिलेटेड टू प्रोडक्शन, तो ठीक है ये भी। तो ये जो सीओजीएस होता है, अब ये इक्विवेलेंट जो आपके पास सेल आई है उस रेशो में बढ़ जाएगी। और जो सेल प्रमोशन एक्सपेंस होते हैं वो एक्चुअल सेल के रेशो में बढ़ते हैं। एक्चुअल सेल के रेशो में क्यों? जैसे मान लो कमीशन है, तो मुझे बताइए, आराम से सोचिए, जैसे मटेरियल है, लेबर है, इस कैलकुलेटर को मैं सौ रुपए का बेचूं एक मार्केट में और दूसरे मार्केट में नब्बे रुपए का बेचूं, तो इसके ऊपर लगने वाला मटेरियल, लगने वाली लेबर तो सेम ही रहेगी। तो मटेरियल, लेबर, मैन्युफैक्चरिंग ओवरहेड या कोई भी एक खर्चा जो रिलेटेड टू प्रोडक्शन है वो सेम लगता है, चाहे आप सेल प्राइस कुछ भी रखो। इसलिए हमने सेल प्राइस को इक्विवेलेंट बनाया। लेकिन जो सेल प्रमोशन एक्सपेंस है, जैसे कमीशन, बताइए चार परसेंट अगर मैं कमीशन दूं तो सौ रुपए का बिकेगा तो चार रुपए का कमीशन, नब्बे रुपए का बिकेगा तो थ्री पॉइंट सिक्स का कमीशन चला जाएगा। तो यानी सेल प्रमोशन एक्सपेंस को एक्चुअल सेल पे लिया जाता है कि जितना सेल प्राइस सेल वैल्यू होगी उस पर कमीशन मिलेगा। तो आपके सेल प्रमोशन एक्सपेंस आप एक्चुअल सेल्स के रेशो में लेंगे और जो आपके बाकी के खर्चे हैं सीओजीएस वो इक्विवेलेंट पहले आप सेल बनाएंगे, मैचिंग कंसेप्ट पे लाएंगे, फिर डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। तो ट्वेंटी वन लाख सिक्सटी थाउजेंड यहां पर, यहां पर है सारे के सारे खर्चे एक्सेप्ट सेल प्रमोशन खर्चा। सेल प्रमोशन का खर्चा छोड़कर इक्कीस लाख साठ हजार थे, उसे हमने एटीन और नाइन के रेशो में बांट दिया, टू इस टू वन के रेशो में, फोर्टीन फोर्टी और सेवन ट्वेंटी आ गए। और जो सेल प्रमोशन एक्सपेंस है, सेल प्रमोशन एक्सपेंस है आपके one lakh twelve thousand five hundred, उस one lakh twelve thousand five hundred को एक्चुअल सेल के रेशो में बांटेंगे। एक्चुअल सेल कितनी है? अट्ठारह लाख और एट पॉइंट वन लाख, तो यह है ट्वेंटी सिक्स पॉइंट वन लाख। तो One one two five hundred divide by twenty six point one multiply by eighteen domestic का खर्चा multiply by eight eight point one thirty four nine one four foreign country का खर्चा। तो फिर से मैं बताता हूँ इसमें क्या क्वेश्चन में गेम है, यही इसका असली गेम है। इसमें जो आपको डेटर दिए गए हैं वो डेटर्स दिए गए हैं एक्सपोर्ट और डोमेस्टिक। एक्सपोर्ट वाले टेन परसेंट कम प्राइस पे हैं, तो आपका सीओजीएस तक का जितना भी खर्चा है, ट्वेंटी सेवन लाख आ रहा था शायद, वो खर्चा आप लोगों को जो बांटना है डोमेस्टिक और एक्सपोर्ट पर, उसमें सेल को मैच करना पड़ेगा। तो जैसे इसकी सेल अट्ठारह लाख है और इसकी एट पॉइंट वन है, तो eight point one ninety percent price पर है तो नाइन लाख, तो एटीन लाख और नाइन लाख के रेशो में बटेंगे। और जो आपका सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन का खर्चा है वो खर्चा एक्चुअल सेल के रेशो में बढ़ जाएगा डोमेस्टिक और एक्सपोर्ट में एटीन लाख और एट पॉइंट वन लाख के रेशो में। तो आपको सेल प्रमोशन बांटने हैं एक्चुअल रेशो में और बाकी खर्चा बांटना है आपको, बाकी खर्चा था twenty one sixty, twenty one sixty का आपको खर्चा बांटना है इक्विवेलेंट सेल के रेशो में। इस पॉइंट को आपको ध्यान रखना है। बस आपने खर्चा बांट दिया, अब आपके पास जो प्रोडक्ट की कॉस्ट है वो निकल कर आ जाएगी। तो अगर हम डोमेस्टिक की बात करें तो डोमेस्टिक का खर्चा कितना है, fourteen lakh fourteen thousand plus seventy seven five eight six sale promotion का, ये हो गया डोमेस्टिक डेटर का खर्चा। एक्सपोर्ट डेटर का खर्चा हो गया सेवन ट्वेंटी और थर्टी फोर नाइन वन फोर, यहां पर हमारे पास ये आ गए fourteen forty seventy seven five eighty six, one month का उधार, सेवन ट्वेंटी और thirty four nine one four three month का उधार इनको दे दिया। हमारे पास WORKING CAPITAL निकल कर आ गई। बहुत फेमस क्वेश्चन है, पक्के चांस हैं इसके दस नंबर में आ सकता है। ओके, इसके बाद में हमारे पास अब सिर्फ दो ही क्वेश्चन बचे हैं, दी एंड पे चल रहे हैं हम लोग। बिल्कुल WORKING CAPITAL चैप्टर का दी एंड होने वाला है। अब बहुत आसान है सब, पांच पांच मिनट के दो क्वेश्चन है और काम खत्म। ये क्वेश्चन स्टडी मैट में भी है, प्रैक्टिस मैनुअल में भी था, आरटीपी में सात से आठ बार आ चुका है आज तक, और एमटीपी में भी तीन चार बार आ चुका है। M A limited is commencing a new project of plastic component. The following cost information has been ascertained for the annual production of twelve thousand units, which is its full capacity. तो बारह हजार यूनिट अगर हम बनाते हैं तो कॉस्ट पर यूनिट कितनी होगी दिया जा रहा है। मटेरियल फोर्टी रुपीज पर यूनिट है, डायरेक्ट लेबर बीस रुपए पर यूनिट है, fixed manufacturing expense six rupees per unit है। तो फिक्स खर्चा कभी पर यूनिट नहीं होता। तो बारह हजार यूनिट पर छह रुपए हैं, इसका मतलब ये बेसिकली सेवेंटी टू थाउजेंड का खर्चा है।
ओके, इसके बाद में डेप्रीशिएशन दस रुपए पर यूनिट है, यानी एक लाख बीस हजार का डेप्रीशिएशन है। फिक्स्ड एडमिन एक्सपेंस चार रुपए हैं, तो ट्वेल्व मल्टीप्लाई बाई फोर हो गया, फोर्टी एट थाउजेंड का एडमिन का खर्चा है। तो जो वेरिएबल खर्चे होते हैं वो तो पर यूनिट में रहते हैं, लेकिन जो फिक्स खर्चे होते हैं वो टोटल निकालना पड़ता है। तो ट्वेल्व थाउजेंड यूनिट पर सिक्स से सेवेंटी टू, टेन से वन ट्वेंटी और फोर्टी एट आ गए fixed admin. Selling price per unit ninety six है, सेलिंग एक्सपेंस पांच रुपए पर यूनिट है, एटी परसेंट जिसका वेरिएबल है, तो इसका मतलब पांच रुपए में चार रुपए तो वेरिएबल है और एक रुपया फिक्स है। तो ट्वेल्व थाउजेंड यूनिट पर एक रुपया कितना हो गया, twelve thousand fixed selling expense हो गए। ओके, फिक्स्ड कह रहे हैं in the first two years, ध्यान रखिए नए प्रोजेक्ट वाली कंपनी है, in the first two year of operation productivity sale and are expected to be as given below. कह रहे हैं फर्स्ट ईयर में हमारे पास ओपनिंग स्टॉक कितना है, जीरो, ओपनिंग स्टॉक तो होगा नहीं। प्रोडक्शन हुआ छह हजार यूनिट का, टोटल यूनिट्स कितनी हो गई आपके पास, छह हजार। सेल उसमें से कर दिया आपने five thousand unit, closing stock कितना बचा आपके पास, वन थाउजेंड। तो फर्स्ट ईयर में कोई ओपनिंग स्टॉक नहीं होगा, सिक्स थाउजेंड बनाई, पांच हजार बेच दी, वन थाउजेंड का क्लोजिंग स्टॉक आपके पास बच गया। सेकंड ईयर में आपके पास वन थाउजेंड का ओपनिंग स्टॉक आ जाएगा, जो पीछे जो क्लोजिंग स्टॉक था लास्ट ईयर। नाइन थाउजेंड आपने बनाई, प्रोडक्शन दिया हुआ है, आपके पास टोटल यूनिट कितनी हो गई, टेन थाउजेंड। नाइन थाउजेंड बनाई, वन थाउजेंड पुरानी आ गई आपके पास। टेन थाउजेंड में से एटी फाइव हंड्रेड बेच दी, फिफ्टीन हंड्रेड आपके पास हो गई closing. Okay, to assess the working capital requirement the following additional information is available. Raw material का stock two point two five month लेना है, डब्ल्यू I P zero है, यानी डब्ल्यू I P question में नहीं है। Debtors one month average sales लेने हैं, तो क्वेश्चन में मेंशन है एवरेज सेल्स, तो डेटर इस क्वेश्चन के अंदर सेल पे लिया जाएगा। वैसे हम किस पे लेते थे, कॉस्ट ऑफ सेल पर, तो यहां पर क्लियरली मेंशन है तो सेल पे लेना होगा। कैश बैलेंस टेन थाउजेंड है, क्रेडिटर वन मंथ का आपको उधार देते हैं, और एक्सपेंस के लिए जो आपके क्रेडिटर हैं, एक्सपेंस के लिए क्रेडिटर का मतलब होता है आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस की बात कर रहे हैं, तो creditor for expense one month का एवरेज देते हैं ऑफ ऑल एक्सपेंस, सारे एक्सपेंसेस का, पर ध्यान रखिए इसमें डेप्रीशिएशन नहीं होगा। ठीक है जी, कह रहे हैं इनकम स्टेटमेंट बनाइए आप, टैक्स को इग्नोर करिए, और दूसरा दोनों साल का बनाना है, WORKING CAPITAL requirement आप निकालिए। तो अच्छा क्वेश्चन है, फेमस क्वेश्चन है, आता रहता है। अब इसके अंदर इन्होंने जो एजम्पशन ली है वो एजम्पशन मैं आपको पहले दिखा देता हूँ। स्टडी मैट की एजम्पशन है, इसके अंदर इन्होंने एडमिन एक्सपेंस को रिलेटेड टू प्रोडक्शन लिया है। तो ये दूसरा क्वेश्चन ऐसा है जिसमें admin expense related to production लिया है, एक तो डोमेस्टिक और एक्सपोर्ट सेल वाला, और एक जो दो साल का डेटा दे देता है, दोनों साल का पी एंड एल बनवाता है वहां पर। उसके अलावा बाकी पूरे WORKING CAPITAL में एडमिन को नॉट रिलेटेड टू प्रोडक्शन मानना है। दूसरा इन्होंने जो फिनिश गुड्स का स्टॉक है वो वेटेड एवरेज पे निकाला है, तो वो आप फीफो पे भी निकाल सकते हैं। मैं दोनों तरीके से निकाल कर आपको बताऊंगा। अब पहले बनाते हैं P and L. Six thousand unit बनी है, फाइव थाउजेंड बिकी है, ध्यान रखना है। मटेरियल अस्सी रुपए पर यूनिट है, चालीस रुपए। मटेरियल चालीस रुपए पर यूनिट है, direct labour twenty rupees per unit है, ठीक है जी, आ गई दोनों। और मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस हमने निकाल लिए थे, ये आ गए सेवेंटी टू, वन ट्वेंटी का depreciation, admin forty eight, admin को रिलेटेड टू प्रोडक्शन माना है तो seventy two, one twenty, forty eight, cost of production आ गई छह लाख। ओपनिंग स्टॉक कुछ नहीं है, नई कंपनी है, सीओजीएस हो गया सिक्स लाख, वो cost available, goods available for sale. Closing stock आपके पास पांच हजार यूनिट बेचोगे, वन थाउजेंड यूनिट बचेगा। अब जरा देखिए, छह लाख रुपए सिक्स थाउजेंड यूनिट की वैल्यू है, वन थाउजेंड यूनिट क्लोजिंग स्टॉक में, तो क्लोजिंग स्टॉक आ गया वन लाख का। फाइव लाख आपका आ गया सीओजीएस। सेलिंग एक्सपेंस वेरिएबल चार रुपए पर यूनिट है, फिक्स हमने यहाँ पे दिखा दिया था एक रुपए पर यूनिट, यानी बारह हजार रुपए हो गए, ये बारह हजार रुपए हो गए। कॉस्ट ऑफ सेल आ गई, सेल प्राइस है इनका ninety six, ninety six, ninety six इनका सेल प्राइस है, ये सेल आ गई। पहले साल नुकसान हो गया, ठीक है। अब सेकंड ईयर का P and L, nine thousand unit बना रहे हो आप इस बार, मटेरियल फोर्टी से, लेबर ट्वेंटी से, ये सारे के सारे खर्चे फिक्स हैं, seventy two, one twenty, forty eight ऐसे कैसे आ गए। सेवन लाख एटी थाउजेंड आपका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आ गया। पिछले साल का जो क्लोजिंग स्टॉक था वो इस साल का ओपनिंग स्टॉक हो गया, तो पिछले साल वन लाख का क्लोजिंग था वो ओपनिंग हो गया, एट एटी टोटल हो गया। अब आपके पास फिफ्टीन हंड्रेड यूनिट का क्लोजिंग स्टॉक है। अगर हम फीफो मेथड से चलें तो हम क्या करेंगे, फीफो मेथड में हम मानेंगे ये जो वन लाख का ओपनिंग स्टॉक था ये बिक गया, और हम कहेंगे सेवन लाख एटी थाउजेंड रुपए की नाइन थाउजेंड यूनिट बनी है फिफ्टीन हंड्रेड क्लोजिंग स्टॉक में, तो हमारे पास क्लोजिंग स्टॉक आ जाएगा वन लाख थर्टी थाउजेंड का। दूसरा मेथड है वेटेड एवरेज। वेटेड एवरेज कहता है टोटल कॉस्ट और टोटल यूनिट ले लो, तो टोटल कॉस्ट कितनी है eight lakh eighty thousand, units total कितनी है दस हजार, नौ हजार इस बार की और एक हजार ओपनिंग स्टॉक वाली, इसमें से फिफ्टीन हंड्रेड बची है, one lakh thirty two thousand. तो आप एग्जाम में किसी भी तरीके से कर सकते हैं। इन्होंने आईसीआई ने वेटेड एवरेज लिया था, आप एजम्पशन लिखकर उसको फीफो से भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये वन थर्टी टू का क्लोजिंग स्टॉक आ गया, ये आ गया सीओजीएस, सेलिंग आ गई चार रुपए पर यूनिट और फिक्स वाले बारह हजार, और यहाँ पर प्रॉफिट और सेल आ गई, पी एंड एल बन गया। अब हमें बनाना है WORKING CAPITAL STATEMENT। इसमें कोई दिक्कत नहीं है, बस इसमें एडमिन रिलेटेड टू प्रोडक्शन लिया है, ये पॉइंट ध्यान रखने वाला है। तो दो क्वेश्चन है पूरे के पूरे आईसीआई मैट में, एक तो डोमेस्टिक और एक्सपोर्ट सेल वाला, और दूसरा ये दो साल का जो डेटा देता है वो वाला, वहां एडमिन रिलेटेड टू प्रोडक्शन ले लेना। अब देखिए स्टॉक 2.25 मंथ का है, तो two lakh forty thousand, two point two five divide by twelve और three sixty two point two five divide by twelve, ये आपके पास क्लोजिंग स्टॉक आ गए रॉ मटेरियल के। पहला पॉइंट खत्म।
दूसरा है फिनिश्ड गुड्स का स्टॉक, तो क्लोजिंग स्टॉक फिनिश्ड गुड्स का एक लाख और एक लाख बत्तीस हजार है। ये आगे फिनिश्ड गुड्स का स्टॉक वन लाख और वन थर्टी टू, ठीक है जी। इसके बाद में हमारे पास में स्टॉक हो गया, फिनिश्ड गुड्स हो चुका। Debtor, debtor one month average से लेना है, तो सेल से लिंक किया है तो सेल का ही निकालना पड़ेगा, वरना कॉस्ट का लेते। तो ये जो सेल है इसका वन बाई ट्वेल्व कर लो, तो फोर एट्टी का वन बाई ट्वेल्व और एट सिक्सटीन का वन बाई ट्वेल्व, ये आ गए हमारे डेटर। यहाँ मेंशन भी किया हुआ है कि सेल वैल्यू पे निकालें, क्वेश्चन ने बोला था। कैश बैलेंस दस हजार रखना है, वो दस हजार आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। अब हमारे पास एक क्रेडिटर और एक आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस दो बचे हैं। तो क्रेडिटर नई कंपनी का क्वेश्चन था, तो क्रेडिटर कैसे आएंगे? रॉ मटेरियल जितना कंज्यूम्ड हुआ है, मटेरियल के लिए क्रेडिटर एक महीने के लिए, रॉ मटेरियल जो कंज्यूम हुआ है प्लस जो क्लोजिंग स्टॉक है दो लाख चालीस हजार प्लस जो क्लोजिंग स्टॉक है, ओपनिंग स्टॉक होगा ही नहीं फर्स्ट ईयर में, इसका हम निकालेंगे वन बाई ट्वेल्व, तो two forty plus forty five divide by twelve, ये आ गया ट्वेंटी थ्री सेवन फिफ्टी। अब अगले साल वाला देखिए, अगले साल आपका कंज्यूम कितना हुआ three sixty plus closing stock कितना है सिक्सटी सेवन फाइव हंड्रेड। क्या अगले साल भी ओपनिंग स्टॉक नहीं है? अब है कितना फोर्टी फाइव। ये कहां से आ गया सर? बेटा जो फर्स्ट ईयर का क्लोजिंग है वही तो सेकंड ईयर का ओपनिंग बन जाएगा, तो ये ओपनिंग स्टॉक है, ये क्लोजिंग स्टॉक। सेकंड ईयर के लिए क्लोजिंग स्टॉक सिक्सटी सेवन फाइव हंड्रेड है और ओपनिंग स्टॉक फोर्टी फाइव, इसका वन बाई ट्वेल्व आएगा। तो इसमें बच्चे फंस जाते हैं कि कैसे निकली हुई है वैल्यू, और डिवाइड बाई ट्वेल्व ये आ गया three one eight seven five. Okay, इसके बाद में क्वेश्चन ने कहा था जितने भी एक्सपेंस हैं उनका वन मंथ लेना है, ठीक है जी। अब मैं एक्सपेंस का आपको टोटल करवाता हूं, कैलकुलेटर पे जोड़ के देख लेना। मटेरियल के लिए तो क्रेडिटर हो गए, labour and variable expense, manufacturing expense, depreciation नहीं आ सकता, नॉन कैश है, फिक्स्ड एडमिन, सेलिंग एंड ये आ गए। तो one lakh twenty thousand, seventy two thousand, forty eight thousand और थर्टी टू हो गए, two lakh seventy two thousand आ गए फर्स्ट ईयर के। सेकेंड ईयर के और निकाल लेते हैं, one eighty, seventy two, forty eight, thirty four और twelve. One eighty, seventy two, forty eight, thirty four, twelve, three lakh forty six thousand. One by twelve, one by twelve कर लो, इनका भी आ जाएगा। Three seventy two divide by twelve, thirty one thousand. ये तो नहीं आ पाया। Direct labour one twenty, seventy two, कितने टाइम के हैं? वन मंथ के, Forty eight thirty two, two lakh seventy two thousand divided by twelve, twenty two six six seven आ रहा है, कैलकुलेटर पे गड़बड़ थी, ओके। और दूसरा three forty six divide by twelve, twenty eight eight double three, ठीक है जी। WORKING CAPITAL निकल कर आ जाएगी ए माइनस बी, बहुत ही बढ़िया। अब हमारे पास लास्ट क्वेश्चन बचा है बच्चों, WORKING CAPITAL खत्म होने वाला है। मुझे पूरी उम्मीद है कि हमने सारे बेहतरीन क्वेश्चंस कवर किए हैं। आपको अगर इसमें जरा सी भी दिक्कत लगे तो एक बार वीडियो को जहां जहां दिक्कत आए दोबारा से जरूर देख लेना। एक आता है डबल शिफ्ट का क्वेश्चन, तो एग्जाम में अभी तक कभी पूछा नहीं गया डबल शिफ्ट, लेकिन आरटीपी में बैक टू बैक आता है। इवन जितनी भी टेस्ट सीरीज आप दोगे उसमें बैक टू बैक आता है। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसका छोटा सा हिस्सा सिर्फ पूछा जा सकता है। स्टडी मैट में बहुत बड़ा क्वेश्चन है, वो छोटा सा हिस्सा हमने अपने पास रखा है और बच्चे को आराम से समझा पाए इतना पोर्शन उसमें रखा हुआ है। वैसे तो ये पूरा क्वेश्चन अगर स्टडी मैट में देखोगे तो बीस पच्चीस नंबर का है, लेकिन इसका एक जो पहला इनिशियल हिस्सा है वही आरटीपी में एमटीपी में हमेशा देखने के लिए मिला है, तो मुझे लगता है वही पूछा जा सकता है, उसे हमने रखा हुआ है। डबल शिफ्ट का सबसे पहली बात इंपैक्ट क्या पड़ता है? डबल शिफ्ट का इंपैक्ट ये पड़ता है कि अब आप एक शिफ्ट में नहीं दो शिफ्ट में काम करोगे, यानी जैसे पहले आठ घंटे काम करते थे तो अब सोलह घंटे काम करोगे, तो इससे क्या होगा, जो प्रोडक्शन और सेल है वो डबल हो जाएगा, वेरिएबल खर्चे डबल हो जाएंगे, फिक्स्ड खर्चों पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, रॉ मटेरियल का स्टॉक डबल हो जाएगा, डब्ल्यू आई पी की बात करेंगे फिनिश गुड्स का स्टॉक डबल हो जाएगा, यूनिट्स की बात हो रही है सब, डेटर्स डबल हो जाएंगे, प्रीपेड अगर वेरिएबल है तो डबल और आउटस्टैंडिंग अगर वेरिएबल है तो डबल। प्रीपेड और आउटस्टैंडिंग अगर फिक्स खर्चों की बात की जाए तो फिक्स खर्चों पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे कि आपने एक महीने का एडवांस रेंट दिया है पचास हजार, अब आप एक शिफ्ट में काम करो या दो शिफ्ट में, एडवांस रेंट तो पचास हजार ही रहेगा। इसके अलावा क्रेडिटर डबल हो जाएंगे, ठीक है। अब डब्ल्यू आई पी स्टॉक की बात आती है। डब्ल्यू आई पी स्टॉक में ध्यान रखने वाली चीज है, देखो ये हमारे पास फैक्ट्री है, इसके अंदर ये पाइपलाइन जा रही है ऐसे, इस पाइपलाइन में क्या होता है, कोई केमिकल प्रोसेस होके जा रहा है, तो यहां पर केमिकल इनपुट होता है, दो तीन चार दिन जितने भी दिन लगते हैं, और यहां से फिर बाहर निकलता है। यहां पे रॉ मटेरियल इनपुट और यहां पर फिनिश गुड्स, और ये बीच का पूरा पोर्शन डब्ल्यू आई पी। अब हम मान लेते हैं इसके अंदर हमारी फाइव थाउजेंड यूनिट्स हैं डब्ल्यू आई पी में, ओके। अब आप एक शिफ्ट में काम करो, दो शिफ्ट में काम करो, तीन शिफ्ट में काम करो, इस पाइप के अंदर हमेशा पांच हजार यूनिट रहेंगी। सिर्फ फर्क क्या पड़ेगा, जैसे मान लो आप एक शिफ्ट में एक महीने में, एक शिफ्ट में एक महीने में बीस हजार यूनिट बनाते थे, तो दो शिफ्ट में अगर आप काम करोगे तो आपकी यूनिट चालीस हजार हो जाएंगी। तो डबल शिफ्ट में अगर आप काम करोगे प्रोडक्शन बढ़ जाएगा, बीस हजार की जगह चालीस हजार बन जाएंगी। लेकिन इस पाइपलाइन के अंदर डब्ल्यू I P जिसको बोलते हैं वो सिर्फ पांच हजार यूनिट की कैपेसिटी है। तो फैक्ट्री के अंदर जो मशीनें होती हैं उनके ऊपर जो डब्ल्यू I P चलता है वो आप एक शिफ्ट में काम करो, दो शिफ्ट में, तीन शिफ्ट में, वो उतना ही रहेगा। बस फर्क क्या पड़ेगा, पहले आप आठ घंटे उस डब्ल्यू I P को प्रोसेस करके फिनिश गुड्स बना रहे थे, अब आप सोलह घंटे करोगे तो प्रोडक्शन बढ़ जाएगा, लेकिन फैक्ट्री के अंदर जो मशीनों पर मटेरियल है वो उतना ही रहेगा। तो डब्ल्यू I P units के टर्म में चेंज नहीं होता। ओके, डबल शिफ्ट का क्वेश्चन हमारे पास एग्जामिनर का बड़ा फेमस सा क्वेश्चन है, एग्जामिनर का नहीं लेकिन आरटीपी, एमटीपी का और टेस्ट सीरीज वालों का बड़ा फेमस क्वेश्चन है, पढ़ते हैं। Samreen Enterprises has been operating its manufacturing facilities till thirty first March on a single shift. पहले सिंगल शिफ्ट पे काम कर रहे थे। Cost structure, material six rupees per unit है, लेबर पांच रुपए पर यूनिट है, जिसमें फोर्टी परसेंट फिक्स्ड है, तो फोर्टी परसेंट फिक्स हो गया, वेरिएबल हो गया तीन रुपए, फिक्स हो गया दो रुपए, ठीक है। ओवरहेड पांच रुपए हैं जिसमें एटी परसेंट फिक्स है, तो वेरिएबल हो गया एक रुपए, फिक्स हो गया चार रुपए। प्रॉफिट दो रुपए कमाते हैं, अट्ठारह रुपए में बेच रहे हैं। पूरे साल की सेल चार लाख बत्तीस हजार है, तो चार लाख बत्तीस हजार सेल है, अट्ठारह रुपए की एक यूनिट है, तो चार लाख बत्तीस हजार अट्ठारह रुपए की एक यूनिट बेची है। इसका मतलब आपने चौबीस हजार यूनिट्स बेची हैं। कैसे निकाला है मैंने? चार लाख बत्तीस हजार को अट्ठारह रुपए से डिवाइड कर दिया तो मेरे पास चौबीस हजार यूनिट निकल कर आ गई, ठीक है। इसके बाद ये कह रहा है कि स्टॉक वगैरह कितना है, इसको छोड़ देते हैं अभी, पहले इनकम स्टेटमेंट बनाएंगे हम। अब कह रहा है in view of increase demand it is propose to double production. अब डबल प्रोडक्शन करने वाले हैं हम, चौबीस हजार की जगह अड़तालीस हजार यूनिट्स बनाएंगे। Okay ji, by working an extra shift, ठीक है। It is expected that ten percent discount will be available from supplier of raw material in view of increase volume of business. अब जो सप्लायर है वो कह रहा है मैं छह रुपए की जगह ना तुम्हें ये दस परसेंट कम पर पांच रुपए चालीस पैसे में मटेरियल दूंगा, ठीक है जी। उसके बाद में selling price will remain same same, बाकी कहानी आगे की है, ठीक है। तो पहले हम बनाते हैं इनकम स्टेटमेंट। हमारे पास है मटेरियल, वेजेज, ओवरहेड, ये तीन खर्चे हमारे पास हैं। इसमें एक चीज हमारे पास और है कि जो डब्ल्यू I P है वो प्राइम कॉस्ट पे निकाला हुआ है, तो हमें प्राइम कॉस्ट उसमें दिखानी है। प्राइम कॉस्ट कैसे आएगी? प्राइम कॉस्ट में मटेरियल और वेजेज आएंगी, फिर उसके बाद ओवरहेड जोड़ के दिखा देंगे, ठीक है। अभी हम चौबीस हजार यूनिट बना रहे थे, पहले मैं आपको इन्हें दिखाता हूं। चौबीस हजार यूनिट पे मटेरियल छह रुपए, ये इनकम स्टेटमेंट है। सिंगल शिफ्ट चौबीस हजार, चौबीस हजार यूनिट पर छह रुपए का मटेरियल, लेबर तीन रुपए की वेरिएबल, दो रुपए की फिक्स, ये पैसे आ गए, प्राइम कॉस्ट आ गई। फिर ओवरहेड वेरिएबल और फिक्स एक रुपए और चार रुपए के थे, ये आ गए, टोटल कॉस्ट आ गई, प्रॉफिट जोड़ा इसमें और हमारे पास सेल आ गई। ठीक है, अब हमें डबल शिफ्ट का इनकम स्टेटमेंट बनाना है। अब देखिए क्या होगा, चौबीस हजार यूनिट की जगह अड़तालीस हजार यूनिट है, तो अब रॉ मटेरियल आपके पास एक लाख चौवालीस हजार का डबल कर दो, one lakh forty four thousand का डबल हो गया रॉ मटेरियल। लेकिन सामने वाले ने दस परसेंट आपको डिस्काउंट भी दे दी है। क्वेश्चन ने कहा था कि दस परसेंट अब आपको डिस्काउंट मिलेगी क्योंकि आप ज़्यादा खरीद रहे हो, तो वन फोर्टी फोर का टू माइनस दस percent, two fifty nine two hundred आ गया। ठीक है, इसकी जगह आप एक काम ये कर सकते हो कि यहाँ छः रुपये की यूनिट थी, यहाँ पाँच रुपये चालीस पैसे की हो गई, तो फोर्टी एट थाउजेंड यूनिट पाँच रुपये चालीस पैसे से आ गई। इसके बाद में वेजेज सेवेंटी टू थी, डबल कर दो, वन फोर्टी फोर हो गई। फिक्स ओवरहेड फोर्टी एट थे, फोर्टी एट ही रहेंगे, वो चेंज नहीं होंगे। इसके बाद में वेरिएबल ओवरहेड ट्वेंटी फोर के फोर्टी एट कर दो। फिक्स्ड ओवरहेड नाइन्टी सिक्स थे, नाइन्टी सिक्स ही रहेंगे, वो चेंज नहीं होंगे। तो ये हमारे पास इनकम स्टेटमेंट बनकर तैयार हो गया। प्रॉफिट कमाकर हमने इसको बेच दिया। हमारी पर यूनिट यहाँ सोलह बैठ रही थी, यहाँ ट्वेल्व पॉइंट फोर बैठ रही है, यहाँ दो रुपये कमा रहे थे, यहाँ फाइव पॉइंट सिक्स, तो हमारा प्रॉफिट भी यहाँ पर बढ़ रहा है। ठीक है जी, इनकम स्टेटमेंट बन गया। अब हमारे से बोलेंगे स्टॉक के बारे में, एक एक चीज का स्टॉक लेंगे हम। सबसे पहले रॉ मटेरियल का स्टॉक थर्टी सिक्स थाउजेंड था, ठीक है, तो यहां पर हमने पर यूनिट, यूनिट और टोटल तीनों के कॉलम दिखाए हैं, जबकि एग्जाम में आपसे टोटल का कॉलम दिखा सकते हैं। तो रॉ मटेरियल का स्टॉक थर्टी सिक्स था, डबल हो जाएगा, लेकिन दस परसेंट डिस्काउंट है, तो यहां पर अब ये हो जाएगा thirty six thousand multiply by two minus दस परसेंट तो डिस्काउंट है, तो यहां पे आप चेक कर लीजिए सिक्सटी फोर एट हंड्रेड आ जाएगा। अच्छा, यूनिट्स का कॉलम और पर यूनिट का कॉलम इसमें बनाया हुआ है जिससे अंडरस्टैंडिंग और क्लियर हो। तो अगर मैं यूनिट का कॉलम बनाने की बात करता हूं तो बताइए, एक यूनिट छह रुपए की है आपके पास, एक यूनिट आपके पास, वन मिनट, यहां पे देखिए, एक यूनिट आपके पास छह रुपए की है, थर्टी सिक्स थाउजेंड का स्टॉक है, तो बताइए कितनी यूनिट्स का स्टॉक है, सिक्स थाउजेंड। तो आपके पास यहाँ सिक्स थाउजेंड यूनिट का स्टॉक था, यहाँ डबल हो जाएगा, ट्वेल्व थाउजेंड हो जाएगा। तो सबसे पहला मटेरियल, इसके बाद में W I P stock, W I P stock है बाईस हजार का, ठीक है, प्राइम कॉस्ट पे था, आपको प्राइम कॉस्ट देखनी पड़ेगी कितनी है, प्राइम कॉस्ट ग्यारह रुपये थी, तो बाईस हजार का स्टॉक था, ग्यारह रुपये प्राइम कॉस्ट थी। बताइए कितनी यूनिट आपके पास स्टॉक में है, दो हजार।
ये यूनिट्स डब्ल्यू I P के स्टॉक में है, ठीक है जी। तो हमारे पास ये आ गया डब्ल्यू I P का स्टॉक बाईस हज़ार, ग्यारह रुपये का है, दो हज़ार यूनिट हो गई। अब ये दो हज़ार यूनिट यहाँ भी दो हज़ार ही रहेंगी, डब्ल्यू I P change नहीं होता यूनिट के टर्म में, पाइपलाइन की कैपेसिटी तो सेम है। अब हमारे पास प्राइम कॉस्ट नई वाली कितनी है, नाइन पॉइंट सिक्स, क्योंकि हमारा प्रोडक्ट अब सस्ता बन रहा है, तो नाइन पॉइंट सिक्स के रेट से दो हज़ार यूनिट अब अट्ठारह आठ सौ की हो गई, ठीक है जी, डब्ल्यू I P आ गया। अब हमारे पास फिनिश्ड गुड्स, फिनिश्ड गुड्स का स्टॉक हमारे पास टोटल कॉस्ट पे वैल्यूट करना है, सेवेंटी टू थाउजेंड था, ठीक है जी, सेवेंटी टू थाउजेंड। हमारी टोटल कॉस्ट सोलह रुपये आ रही थी, यहाँ पर हमारी टोटल कॉस्ट आ रही है सोलह रुपये, तो टोटल कॉस्ट हमारी आई थी सोलह रुपये, यानी फोर्टी फाइव हंड्रेड यूनिट्स हैं। तो फिनिश गुड्स में अभी फोर्टी फाइव हंड्रेड यूनिट है, अब नाइन थाउजेंड यूनिट हो जाएंगी। यहाँ कॉस्ट सोलह रुपये आ रही थी, अब बारह रुपये चालीस पैसे आएगी। तो यहाँ पर फिनिश गुड्स सोलह रुपये से forty five hundred unit seventy two, अब नाइन थाउजेंड यूनिट हो जाएंगी ट्वेल्व पॉइंट फोर से, यहाँ पर आ गया, ठीक है। इसके बाद में हमारे पास आते हैं डेटर्स। तो यहाँ पर क्वेश्चन ने सन्ड्री डेटर्स दिए हुए हैं। सन्ड्री डेटर्स जब लिखे होते हैं इसका मतलब वो अपने फाइनेंशियल्स के डेटर बता रहा है। तो एक लाख आठ हजार इसने डेटर बताए हैं और सेल प्राइस अट्ठारह रुपये है, तो एक लाख आठ हजार डिवाइड बाई अट्ठारह रुपये, सन्ड्री डेटर यानी सेल वैल्यू पे दिए होंगे। इसका मतलब छह हजार यूनिट के हमारे पास डेटर है। क्वेश्चन ने कहीं ये नहीं बोला कि आपको अपनी WORKING CAPITAL में डेटर्स को सेल पे लेना है, तो आप एग्जाम में इसको सेल पर या कॉस्ट पर किसी पे भी ले सकते हैं। तो हमने इनको कॉस्ट पे लेके दिखाया, अट्ठारह रुपए से सेल पे भी लेके दिखा सकते हैं। तो यहाँ पर डेटर हैं छह हजार, नाइन्टी सिक्स थाउजेंड के लिए हमने यहाँ की कॉस्ट के हिसाब से, आप इसको अट्ठारह रुपए पे ले सकते हैं, अलाउड है। और यहाँ पर छह हजार की जगह हो जाएंगे बारह हजार डेटर और ट्वेल्व पॉइंट फोर कॉस्ट है, आप इसको चाहो तो अट्ठारह पे ही ले सकते हो, ठीक है जी। ये डेटर आ गए, करंट एसेट के सारे आइटम आ गए, कैश बैलेंस की कोई बात नहीं की। अब क्रेडिटर, क्वेश्चन कह रहा है supplier will continue to remain at present level two month, ठीक है जी। तो two lakh forty four thousand का टू बाई ट्वेल्व एग्जिस्टिंग और इसका टू बाई ट्वेल्व प्रपोज्ड हो जाएगा। तो यहाँ पर टू बाई ट्वेल्व कर दिया इसका वन फोर्टी फोर का, ये आ गया ट्वेंटी फोर थाउजेंड और इसका कर दिया two fifty nine two hundred का, तो ये हमारे पास आ गया फोर्टी थ्री टू हंड्रेड, ठीक है जी। इसके बाद में जो भी प्राइस था पर यूनिट वो लिख दिया, यूनिट ऑटोमेटिकली आ जाएंगी, एक कोई भी चीज़ फिल हो जाएगी, बाकी चीज़ें खुद भर जाएंगी। एग्जाम में सब कुछ भरने की जरूरत नहीं है, एक्सपेक्टेड भी नहीं है ये आएगा, पर क्वेश्चन ऐसा है कि हर बार आरटीपी एमटीपी में आता है, तो एक बार देख के जाना जरूरी है, क्या पता किस अटेम्प्ट में धप्पा कर दे आपको। इसके बाद में आउटस्टैंडिंग वेजेज और एक्सपेंस, ये हाफ मंथ के हैं, ठीक है जी। तो यहाँ पर आपके जो इनकम स्टेटमेंट में थे वेजेज और एक्सपेंस हाफ मंथ के हैं। वेजेज आपके पास आ गई सेवेंटी टू और फोर्टी एट, एक लाख बीस हजार रुपए की, और एक्सपेंस आपके पास आ रहे हैं ninety six plus twenty four, ये भी एक लाख बीस हजार के, ठीक है जी। तो एक लाख बीस हजार, एक लाख बीस हजार, ये दोनों दिए हैं आपको हाफ मंथ, तो पॉइंट फाइव बाई ट्वेल्व, इसका भी पॉइंट फाइव बाई ट्वेल्व, ये वाला आ गया। तो पाँच हजार, पाँच हजार निकल आए अभी वाले। अब फ्यूचर वाले, फ्यूचर वाले आपके जो यहाँ पर हैं वन फोर्टी फोर और फोर्टी एट, ये आ गए वन नाइन्टी टू वेजेज, और ओवरहेड आ गए forty eight plus ninety six, one forty four. ये भी हाफ मंथ के, half by twelve, half by twelve, तो वन नाइन्टी टू का आ गया एट थाउजेंड और वन फोर्टी फोर का आ गया सिक्स थाउजेंड, तो एट थाउजेंड और सिक्स थाउजेंड। क्वेश्चन खत्म। क्वेश्चन ने पूछा था WORKING CAPITAL कितनी बढ़ेगी, तो यहाँ पर हमारी WORKING CAPITAL two eighty six हो जाएगी, यहाँ one ninety two, ninety four thousand बढ़ जाएगी। यहाँ पर आपका WORKING CAPITAL का काम खत्म। सबसे पहले तो बच्चों के लिए तालियां हो जाएं जिन्होंने पूरे के पूरे सेशन को एंजॉय किया है, और तालियां उनके लिए भी जो अभी घर पे जाके इसके क्वेश्चन करेंगे। ये जो डबल शिफ्ट वाला क्वेश्चन है ये सिर्फ आप देख लेना, इसको राइटिंग में करने की नीड आपको नहीं है, एग्जाम में आने की इसकी प्रोबेबिलिटी कम होती है, बस धप्पा कभी ना दे दे इसलिए करवाए, तो इसको एक बार रीड कर लेना। टाइम अगर आपको मिलता है तो राइटिंग में कर लीजिएगा, फिर तो वेल एंड गुड है, इससे बढ़िया कोई बात नहीं है। तो सबसे पहले ये बात बताइए, मजा आ गया कि नहीं? और WORKING CAPITAL चैप्टर कितने बच्चे छोड़ के जाने की सोच रहे थे और अब उनको यह है कि अब तो करके आएंगे? हाँ जी, कितने बच्चे ऐसे हैं कि जिन्होंने सोचा था WORKING CAPITAL छोड़कर जाएंगे लेकिन अब करके आएंगे, ये भी बता दीजिए। बच्चा पूछ रहा है क्वेश्चन फोर्टी एग्जाम में हुआ है? यस, दो बार आया हुआ है। मजा आ गया, बहुत बढ़िया सर, आपने तो मतलब एकदम आसान कर दिया। और जी मजा आ गया, फाड़ कर आएंगे, फाड़ कर नहीं आएंगे बेटा, फोड़ कर आएंगे होता है। और हाँ अब तो फोड़ कर आएंगे, दूसरा बच्चा फोड़ के आएंगे बोल रहा है। एक तो ये आजकल नेटफ्लिक्स और अमेजोन ने सब गड़बड़ कर दिया है। हाँ जी बहुत बढ़िया। एक बच्चा पूछ रहा है सर आपका क्या ओपिनियन है कि एफएम का पेपर हार्ड आएगा या आसान आएगा? जो बूस्टर बैच करके जाएगा उसके लिए आसान होगा, जो नहीं करके जाएगा उसके लिए हार्ड होगा। ये मेरा ओपिनियन है।
हाँ जी, तो अब आपको सीधा सा क्या काम करना है, आधा एक घंटे का ब्रेक लेना है और उसके बाद में बूस्टर के इसके जो क्वेश्चन थे WORKING CAPITAL के, उन्हें सोल्व करना है। जैसे ही आप WORKING CAPITAL के क्वेश्चंस को सोल्व करोगे आपको एक अलग ही कॉन्फिडेंस फील होगा। बस इसके बाद फिर रेशो है, कैपिटल बजटिंग है और cost of capital, capital structure और काम खत्म। तो अब हमारे पास रेशो और कैपिटल बजटिंग, ये दो जो चैप्टर हैं जो अगले वन बाई वन दो सेशन में चलने वाले हैं, तो बिल्कुल लगे रहिए, हो जाएगा और मजा आने वाला है। तो हम पूरी उम्मीद करते हैं कि पूरा मजा आ रहा है बच्चों को। जाते जाते लाइक ठोक के जाइए। जिसने कंसेप्ट ना पढ़ा हो, मतलब जिसने हमारा चैनल सब्सक्राइब ना करा हो, वो <laughs> चैनल सब्सक्राइब कर ले, मुंह से कंसेप्ट ही निकलता है। इसके अलावा टेलीग्राम चैनल पे भी कनेक्टेड रहें। कल हम लोग, हम लोग मिलेंगे पांच बजे रेशो एनालिसिस के साथ। ओके जी, सभी को टाटा बाय बाय।